हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं क्लास 11 सामाजिक विज्ञान के Most important Question, और ये मोस्ट नहीं, ये most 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 important question है। मैं आपको बात लिख कर दे सकता हूँ कि आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएगा ना वो उसी PDF के अंदर से होने वाला है, एक भी क्वेश्चन आपका इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि मैं इस साल वीडियो बना रहा हूँ, इस साल वीडियो बनाकर बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मैं हर साल वीडियो बनाता हूँ Most important Question की, और उसके बाद जैसे आपका एग्जाम होता है ना उसी दिन मैं लाइव लेता हूँ अपने भरत कुमार खोरवाल वाले चैनल पे, लाइव पे आओगे दिख जाएगा आपको। और मैं ना बिल्कुल आपका क्वेश्चन पेपर और साथ में Most important Question की PDF खोलता हूँ और हर एक क्वेश्चन मैच करवाता हूँ, और लाइव ताकि इसलिए रखता हूँ कि बच्चे भी कमेंट कर पाए, बच्चे भी बता पाए हाँ सर ये वाला क्वेश्चन सेम था, ये वाला क्वेश्चन सेम था, ये वाला क्वेश्चन सेम था। आप जाकर देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं बता दूं इस साल भी ऐसे ही होने वाला है। मैं ना टाइम पास के लिए वीडियो नहीं बना, बनाता, मैं वही वीडियो बनाता हूँ जो बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। याद रखना, एक भी क्वेश्चन छोड़ने की गलती मत करना। और डोंट वरी, PDF में आपको बता दूंगा कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ऑल दो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है PDF का, ठीक है। बट मैं एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ वीडियो, अ, शुरू करने से पहले। बच्चे पता है पिछले 3-4 सालों के अंदर है ना एक बहुत ही ज़्यादा चीज़ जो है वो अलग हुई है, खासकर क्लास 11th और 12th वाले बच्चों के लिए, कि है ना क्वेश्चन थोड़ा घुमा के आता है, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे कि पिछले साल मैंने एक क्वेश्चन बताया था बच्चों को कि संविधान क्या है और संविधान का महत्व रट के चले जाओ, 100% एग्जाम में आने वाला है। ओके, बच्चों के एग्जाम में क्वेश्चन आ गया संविधान क्या है और संविधान के कार्य बताइए, बच्चे छोड़ के आ गए। जब वो आए तो वो बोलते कि सर आपने तो करवाया नहीं। अरे बच्चे, संविधान का महत्व और संविधान के कार्य दोनों सेम ही चीज़ है, दोनों सेम ही चीज़ है। और इसी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई है, ठीक है। और मैंने ना इस बार अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन वगैरह भी मिला दिए ताकि बच्चों को कोई कंफ्यूजन ना रहे कि एक क्वेश्चन किस अलग-अलग टाइप से पूछा जा सकता है, वो भी मैंने बता दिए। और साथ में वीडियो भी देखना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मान लो कोई वीडियो मतलब क्वेश्चन देखकर मेरे को ऐसा लगा कि हाँ यार इस तरीके से पूछा जा सकता है, इस तरीके से पूछा जा सकता है, तो मैं वीडियो के अंदर ही आपको बता दूंगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी हो जाएगी वीडियो से, ओके। बाकी PDF तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, बट विदाउट एक्सप्लेनेशन PDF का एज सच कोई फायदा होगा नहीं आपको, ये बात मैं आपको पहले बता दूं, ठीक है। चलो जी, बिना टाइम वेस्ट करे अब चैप्टर शुरू करते हैं हमारा, यानी सॉरी Most important Question शुरू करते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है कि संविधान क्या है और संविधान का महत्व बताइए, संविधान की क्या आवश्यकता है, संविधान के कार्य बताइए, या एक सभ्य समाज के लिए संविधान की भूमिका बताइए। भूमिका पूछे, आवश्यकता पूछे, महत्व पूछे, कार्य पूछे, सेम ही आंसर है, ठीक है। सबसे पहले तो संविधान का मतलब क्या होता है? संविधान नियम और कानून की वह पुस्तक है जिसकी सहायता से देश पर शासन चलाया जाता है। बड़ी सिंपल डेफिनेशन है, नियम और कानून की वह पुस्तक है जिसकी सहायता से देश पर शासन चलाया जाता है, उसको हम संविधान कहते हैं। अब आते हैं इसके नेक्स्ट वाले पार्ट पे कि संविधान की आवश्यकता बताइए या संविधान के कार्य बताइए। तो सबसे पहला पॉइंट है कि संविधान है ना तालमेल बढ़ाता है और भरोसा दिलाता है। अब आपको इसको इस एक्सप्लेनेशन में क्या लिखना है वो बताता हूँ मैं आपको। संविधान है ना कुछ बुनियादी नियम प्रदान करता है, ठीक है, और उसको समाज के हर वर्ग को मानना पड़ता है, जिससे समाज के अलग-अलग वर्गों में एक न्यूनतम समन्वय बना रहे। आपको पता है कि भारत में अलग-अलग धर्म, जाति, है ना, लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं, ठीक है। तो इनमें है ना आपसी समन्वय, कोऑर्डिनेशन बना रहे, इसके लिए है ना हमें संविधान नियम प्रदान करता है, ठीक है जी। अगर ऐसा नहीं होगा, सारे अपने अपने हिसाब से चलेंगे तो लड़ाइयाँ होगी, तो इसलिए नियम प्रदान करता है ताकि सब उसको माने और समा-, समाज में, अ, समन्वय बना रहे, कोऑर्डिनेशन बना रहे। दूसरा है कि निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होगी। जैसे पीएम की शक्ति, सीएम की शक्ति, पुलिस की शक्ति, सबकी शक्तियाँ जो है वो हमारे संविधान में लिखी हुई है। तो संविधान ही बताता है कि निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होगी, किसके पास क्या शक्तियाँ होगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया। तीसरे पॉइंट पे आते हैं कि संविधान क्या करता है, वो सरकार की शक्तियों पर सीमा लगाता है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान है ना हमें कुछ ऐसे अधिकार प्रदान करता है जिसको हम मौलिक अधिकार कहते हैं, जिसको सरकार भी जिसका उल्लंघन नहीं कर सकती, जिसको सरकार भी आपसे नहीं छीन सकती। तो संविधान कुछ ऐसे हमें अधिकार प्रदान करता है जो कि सरकार से भी ऊपर है, ठीक है जी, क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट है कि समाज की आकांक्षा और लक्ष्य। इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ, संविधान का चौथा काम बेसिकली ये है, चौथा चौथी भूमिका ये है कि संविधान क्या करता है क्या ना, बेसिकली वो सरकार को इतनी पावर देता है ताकि वो लोगों की आकांक्षा पूरी कर सके और एक न्यायपूर्ण समाज बना सके। अब सर इसका मतलब क्या है, जैसे कि मैं आपको बोलूँ क्या पुलिस वाले के पास पावर है कि वो चोरों को पकड़ सके, मार सके, अगर कभी ज़रूरत पड़ जाए तो रिवॉल्वर वगैरह भी चला सके, क्या ऐसी पावर है उनके पास? आप बोलोगे यस पावर है। किसने दी? सरकार ने उनको ये पावर दी, ठीक है। और सरकार को ये पावर किसने दी? संविधान ने ये पावर दी ताकि एक सभ्य समाज बने। अगर मान लो पुलिस वाले के पास पावर ही नहीं है किसी चोर को पकड़ने की, है ना, अपनी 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 पावर का यूज़ करने की, वेपन वगैरह चलाने की, तो वो कुछ कर ही नहीं पाएगा। तो ये पावर जो है संविधान ने दी है ताकि एक न्यायपूर्ण समाज बना रहे, है ना, ताकि पुलिस जो चोर है अपनी मनमानी ना कर सके। लास्ट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, संविधान है ना हमें एक राष्ट्र की बुनियादी पहचान प्रदान करता है। अगर मैं आपसे पूछूं हु आर यू, अगर आप किसी दूसरी कंट्री में जाते हो और आपसे कोई पूछता है हु आर यू, तो आप ये थोड़ा ना बताओगे कि जी मैं पंजाबी बाग में रहता हूँ, है ना, <laughs> ये तो नहीं बताओगे। आप बोलोगे कि ये मेरा नाम है and I am from India. तो ये जो है वो हमारे हमें बुनियादी पहचान प्रदान करता है। कौन? हमारा संविधान प्रदान करता है, ठीक है। आप बोलोगे सर भारत में तो हर बंदा जो रहता है वो इंडियन ही हुआ, ऐसा नहीं है। कोई फॉरेनर आता है भारत के अंदर अमेरिका का, क्या वो इंडियन होगा? नहीं। क्या जो बहुत सारे लोग जो है रिफ्यूजी भारत के अंदर आते हैं, क्या वो इंडियन होंगे? नहीं, वो इंडियन नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि संविधान जिन लोगों को पहचान प्रदान करता है ना, वही अपने आप को इंडियन कह पाते हैं। चलो जी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात करते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें से एक एक मार्क्स के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। एक एक मार्क्स का भी मैंने पूरा करवा रखा है, ठीक है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। भारतीय संविधान को उधार का संविधान क्यों कहा जाता है? सिद्ध कीजिए कि भारतीय संविधान को एक पुष्प गुच्छ की भांति जिसमें सभी देशों को सभी देशों के पुष्प समाहित है और कौन कौन से प्रावधान दूसरे से लिए गए हैं, दूसरे देशों से लिए गए हैं। सिंपल क्वेश्चन पता है क्या है कि भारत के संविधान के अंदर है ना बहुत सारी चीज़ें अलग अलग देशों के संविधान से ली गई है और इसलिए भारत को क्या कहा जाता है कि एक गुलदस्ता है, पुष्प गुच्छ है, मतलब फूलों का गुलदस्ता है और अलग अलग देशों से फूल लिए गए हैं, ऐसे बताया गया क्वेश्चन के अंदर। देखो कितना घुमावदार क्वेश्चन है, बच्चे कंफ्यूज जाते हैं इतने में, ठीक है। तो हम ये देखने वाले हैं कि अलग अलग देशों से क्या लिया गया है। पहले ब्रिटिश संविधान से हमने क्या लिया है। सबसे पहले तो चुनाव प्रणाली, आगे हम पढ़ेंगे चुनाव प्रणाली कौन सी चुनाव प्रणाली है। तो चुनाव प्रणाली हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। सरकार का संसदीय स्वरूप, हमारे देश के अंदर संसद है आपको पता है, तो संसदीय स्वरूप भी हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। कानून बनाने का विचार हो गया और विधायिका के जो अध्यक्ष हो गए ना, यानी लोकसभा के जो अध्यक्ष हो गए, उनकी पावर वगैरह, उनका पद और उनकी शक्तियाँ वगैरह और कानून के निर्माण की विधि, ये भी हमने कहाँ से लिया है? ब्रिटिश संविधान से लिया है। क्लियर है ना, कोई दिक्कत नहीं है ना, ठीक है। डोंट वरी, विधायिका के अध्यक्ष के भी पावर भी आगे हम पढ़ेंगे और कानून पर कैसे शासन चलाना है वो भी पढ़ेंगे हम। बाकी एक नंबर में क्वेश्चन के लिए मैंने आपको बताया, ये आता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है कि हमने अमेरिका के संविधान से क्या लिया है, तो मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार वो अधिकार होते हैं जो आपसे सरकार भी नहीं छीन सकती, ठीक है, याद रखना ये। और संविधान की प्रस्तावना यानी फ्रंट पेज के जो भी पॉइंट्स है वो भी हमने अमेरिका के संविधान से लिया है। न्यायिक पुनर्वलोकन मैं बताऊंगा न्यायिक पुनर्वलोकन क्या होता है, चलो मैं बता ही देता हूँ, फिर आगे नहीं बताऊंगा मैं, जब न्यायपालिका में का क्वेश्चन आएगा ना तब नहीं बताऊंगा, अभी बता देता हूँ न्याय पुनर्वलोकन क्या होता है। न्यायिक का मतलब होता है न्यायपालिका, न्यायपालिका आपको पता है ना कोर्ट, कोर्ट के पास इतनी पावर है कि अगर विधायिका ने, विधायिका बनाती है कानून, विधायिका ने अगर कोई कानून बनाया है तो उस कानून को चेक कर सकती है न्यायपालिका, कोर्ट चेक कर सकती है कि वो कानून हमारे संविधान के समक्ष है या नहीं है, संविधान को उल्लंघन तो नहीं करता। अगर वो संविधान का उल्लंघन करता है ना तो उस पर पुनर्वलोकन यानी रोक लगा सकती है और उसे बोल सकती है कि दोबारा देखो इसे, दोबारा नया आप कानून बनाओ क्योंकि ये जो कानून है ये गलत है, ये संविधान के अनुकूल नहीं है, ठीक है, क्लियर हो गया। और साथ में न्यायपालिका की शक्ति, न्यायपालिका की स्वतंत्रता स्वतंत्रता और उपराष्ट्रपति के पद और उसकी शक्तियाँ, ये भी हमने अमेरिका के संविधान से लिए। नेक्स्ट है आयरलैंड से हमने क्या लिया है, आयरलैंड से लिया जी नीति निर्देश तत्व। ये वो अधिकार होते हैं जो हमें मिलते हैं या मिलने चाहिए, बट अगर नहीं मिलते तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते। जैसे कि मिड डे मील, अगर मान लो किसी दिन, मान बहुत सारे बच्चे ये गवर्नमेंट स्कूल के भी देख रहे होंगे, अगर गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे जो हैं उनको अगर एक दिन मिड डे मील नहीं मिलता तो ऐसे नहीं कोर्ट में नहीं जा सकते कि जी हमको तो मिड डे मील नहीं मिला आज, ये नहीं कर सकते। पेंशन भी इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। आ, आ, नीति निर्देश तत्व वो चीज़ें होती है जो सरकार को करनी चाहिए, बट अगर वो नहीं करती तो आप उसको उस पर केस नहीं कर सकते, ठीक है। चलो मौलिक अधिकार में आप केस कर सकते थे। चलो आगे ऑल दो आगे नीचे भी क्वेश्चन आएगा तो और अच्छे समझाऊंगा। राज्य में मनोनीत, राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों का प्रावधान, आपको पता है राज्यसभा में बारह ऐसे मेंबर होते हैं, ठीक है, वो जो है वो हमारे राष्ट्रपति चुनते हैं। तो ये चीज़ भी हमने आयरलैंड के संविधान से ली है। फ्रांस के संविधान से क्या लिया है, सबसे सिंपल है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत हमने फ्रांस के संविधान से लिया है, क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हो। कनाडा के संविधान से हमने क्या लिया है, अर्ध संघात्मक सरकार का स्वरूप। इसका मतलब क्या आपको पता है कि भारत में अलग अलग राज्य हैं और अलग अलग राज्य के पास पावर है, बट एक केंद्र सरकार और केंद्र सरकार के पास ज़्यादा पावर है। तो ये जो सिस्टम है ये हमने कनाडा से लिया है। और अवशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत, आपको पता है कि एक तो केंद्र सूची होती है, संघ सूची कहते हैं, राज्य सूची कहते हैं। अवशिष्ट शक्तियाँ बेसिकली मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ क्या होता है। देखो जब हमारा भारत का संविधान बना था ना तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो उस समय नहीं थी, तो इसलिए उस पर कानून भी नहीं बना, जैसे साइबर क्राइम, जैसे कि एआई है ना, तो ये वो चीज़ें थी जो उस समय नहीं थी बट आज है। तो ऐसे टॉपिक जो होते हैं ना उनको अवशिष्ट शक्तियों में डाला जाता है। ये समझा कि जो नए नए टॉपिक है जिन पे कानून बनने चाहिए, साइबर क्राइम से रिलेटेड, एआई से रिलेटेड, डीप फेक वीडियो जो होती है उनसे रिलेटेड, तो उसको अवशिष्ट शक्तियाँ का सिद्धांत कहते हैं। ये भी हमने कनाडा से लिया है। चलो जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वीडियो पे जाने से पहले ना मैं आपका नोट्स का डाउट एकदम क्लियर कर देता हूँ कि ये जो PDF है, ठीक है, ये आपको कैसे मिल सकती है, और अगर आपको चैप्टर वाइज आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए हो या चैप्टर के नोट्स चाहिए हो तो वो आपको कहाँ से मिल सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे ना, आपको लिंक मिलेगा इस वाली PDF का, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट PDF है, इसका जो लिंक है उस पर आप क्लिक करोगे तो ये पेज आपको लिए ओपन होगा, ठीक है। एक बात और बता दूँ, अगर आप ये एग्ज़ाम से थोड़ा पहले देख रहे हो, एक डेढ़ हफ्ते पहले देख रहे हो ना, तो इसका जो कॉस्ट है वो आपको थर्टी नाइन दिख रहा होगा, ठीक है। और वैसे तो हमारी वेबसाइट भी है, बट यार वेबसाइट पे मैं जब अपलोड कर रहा हूँ तो फिर वो जो है वो कह रहे हैं कि जी बच्चों को पैकेज वगैरह करो, ये फिर उनको साढ़े सात सौ ऐसे, तो मेरे तो ज़्यादा बेटर ये है कि हम वेबसाइट पे ना जाए, क्योंकि वहाँ पर जो है वो बड़ी दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं वेबसाइट वाले। तो ज़्यादा बेटर ये रहेगा कि इस पे रहना और नीचे डिस्क्रिप्शन में रहना, और कोई ऐसा कमेंट मत करना जिससे उनको पता चल जाए कि जो नोट्स जो हैं वो आपको मिल रहे हैं, ठीक है। दूसरी बात है कि शायद इसका प्राइस जो है, अगर आप बिल्कुल एग्जाम से एक दो दिन पहले देख रहे हो तो शायद आपको इससे ज़्यादा प्राइस मिले। तो अगर कोई भी बच्चा नोट्स वगैरह को परचेज़ करना चाह रहा है तो वो अभी कर ले, एक डेढ़ हफ्ते पहले ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि फिर बाद में जो है वो दिक्कतें बढ़ जाएगी, ओके। और अगर आपको कोई दिक्कत आती है, किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत आती है, वैसे तो मैं वीडियो वगैरह बना रहा हूँ, फिर भी अगर कुछ दिक्कतें वगैरह आती है ना, तो आप ये जो नीचे व्हाट्सएप नंबर दे रखा है ना, इस पर प्लीज़ व्हाट्सएप करना, इस पर कॉल मत करना, ठीक है। और दूसरी बात है, इससे मेल भी कर सकते हो, अगर मेल करोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, बल्कि मैं खुद कॉन्टैक्ट कर लूँगा आपको, क्योंकि ज़्यादा बच्चे मेल नहीं करते, तो मैं इसलिए पहले मेल को ही प्रायोरिटी रखूँगा। बट अगर फिर भी किसी बच्चे का कोई डाउट हो, कुछ भी पूछना हो उसको किसी भी तरीके से, तो वो इसको व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकता है इस नंबर पे, ठीक है जी। चलो, और बाकी इसके अलावा एक और पार्ट है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये वीडियो ही है। मैं, मैंने बोला था ना मैं टाइम पास नहीं करवाऊँगा, मैं हर एक चीज़ आपको करवाऊँगा। मेरा काम है पूरा आपको बिल्कुल फुल मार्क्स दिलवाना, एक मार्क्स भी नहीं छुड़वाना आपको, ठीक है। मैं चाहता हूँ आपके फुल आउट ऑफ फुल आए, और इसी वजह से मैं सारी चीज़ें करवाता हूँ, मेरे को कुछ भी नहीं छुड़वाना, मैं आपको हर एक चीज़ अच्छे से करवाऊँगा, ठीक है। तो एक पार्ट और आएगा, ऐसा नहीं है कि यही वाला पार्ट है। दूसरी बात है कि हमारा मेन पॉइंट टेक का भी चैनल है, ठीक है। मैं बेसिकली ये बताता हूँ कि एक स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है, क्योंकि छोटे मोटे पैसे भी घर से मांगना कभी कभार थोड़ा अच्छा नहीं लगते, ओके। तो मैं इस पर यही बताता हूँ कि आप वेबसाइट कैसे बना सकते हो, वेबसाइट से कितनी अर्निंग हो सकती है आपकी, है ना, आप यूट्यूब पे कैसे पढ़ा सकते हो, है ना, आपने आपने वेबसाइट अगर बनाई है दूसरे की वीडियो कॉपी करके आप कैसे अर्न कर सकते हो, ये सारी की सारी चीज़ें मैं इस वाले चैनल पे बताता हूँ, ठीक है। अभी आ, वीडियो एक और आएगी यहाँ पर, ठीक है, जिसमें मैं अपनी अर्निंग बताऊँगा एक ऐप से, वो कैसे है, वो क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सारी की सारी। और यहाँ पर मैं बिल्कुल देखो, आप ध्यान से देखोगे ना, लास्ट वीडियो आठ महीने पहले डाली थी और मैं इस पर टाइम वेस्ट नहीं करता। मेरे को पता है बच्चे जो है वो जेन्युइन चीज़ें ढूंढने के लिए आते हैं, तो मैं इसलिए जेन्युइन चीज़ें ही मेन पॉइंट टेक वाले चैनल पर जाता हूँ, डालता हूँ। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करो ना करो, बट वीडियो का फ़ायदा उठाओ। दो दिन पहले मेरे को एक बच्चे का मैसेज आया था जो ये बोल रहा था कि सर आप मेरे को ये बता दो कि यूट्यूब से अकाउंट कैसे अटैच करना है। जिसको इसका मतलब समझ नहीं आया, इसका मतलब यह है कि बच्चा सौ डॉलर अर्न कर चुका है और सौ डॉलर के बाद अब वो अकाउंट अटैच करवा रहा है यूट्यूब से ताकि उसके अकाउंट में पैसे आ जाए। आपको लग रहा होगा सौ सौ डॉलर सर साढ़े आठ हज़ार रुपये होते हैं। एक नाइन्थ क्लास का बच्चा उसके लिए साढ़े आठ हज़ार रुपये बहुत बड़ी रकम होती है, ठीक है। चलो बाकी ये ब्लॉगिंग चैनल है, इस पर हम लाइव वगैरह करेंगे। अगर मैं MCQ का टेस्ट वगैरह लूँगा तो इसी पे लूँगा, तो इसको भी आप कर लेना। बाकी हम चलो आगे दोबारा शुरू करते हैं कि भारतीय संविधान को एक सफल संविधान क्यों माना जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, देखो इस PDF के अंदर बार बार मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल रहा हूँ, वैसे देखो सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर कोई क्वेश्चन मेरे को ऐसा लगा ना कि वो कम इंपॉर्टेंट है तो मैं बता दूंगा, बट सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इस PDF के अंदर, एक एक क्वेश्चन आपको करना है। चलो जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि पहली बात तो भारत के संविधान को एक प्रभावी संविधान या सफल संविधान माना जाता है। इसके पीछे तीन चार रीज़न है। पहला रीज़न क्या है, प्रचलन में आने का तरीका। पूरी दुनिया में तीन देश के संविधान बहुत ज़्यादा सफल माने जाते हैं, भारत, दक्षिणी अफ्रीका और अमेरिका का संविधान, क्योंकि ये तीनों संविधान ऐसे संविधान है जो कि किसी आंदोलन के बाद बना है। आपको पता है ना कि भारत में भी 1947 में आंदोलन हुआ उसका, उसके बाद हमारा संविधान बना। दक्षिण अफ्रीका में भी आपको पता है आंदोलन हुआ था ब्लैक और व्हाइट के बीच में, उसके बाद संविधान बना। अमेरिका में भी आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पर भी सिविल वॉर हुआ था, उसके बाद संविधान बना। तो ऐसा संविधान जो लड़ाई के बाद बना है, जिसके लिए हमने लड़ाई लड़ी है, उस देश के संविधान को एक सफल संविधान माना जाता है, प्रभावी संविधान माना जाता है। तो ये पहला है जिसकी वजह से भारत का संविधान एक सफल संविधान है। दूसरा है संविधान में मौलिक प्रावधान, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से मेरी बात सुनना, ये आपको अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है कि संविधान का मौलिक प्रावधान क्या है। भारत का संविधान एक ऐसा संविधान है जो भारत के हर एक व्यक्ति को कोई ना कोई कारण जरूर देता है ताकि वो उस संविधान का आदर करे, है ना। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अगर मेरे संविधान, भारत के संविधान में मेरे बारे में अगर कुछ गलत लिखा होता या मेरे मेरे आगे बढ़ने के बारे में कुछ ना लिखा होता, मेरी कम्युनिटी, मेरे ट्राइब या मेरे मेरे कास्ट, मेरा रिलीजन, इनके आगे बढ़ने के बारे में कुछ ना लिखा होता, तो क्या मैं संविधान की रिस्पेक्ट करता? The answer the answer is no. आज मैं रिस्पेक्ट कर रहा हूँ संविधान की क्योंकि मेरे बारे में, मेरी कम्युनिटी के बारे में लिखा है कि मैं आगे कैसे बढ़ सकता हूँ, है ना, और सबके अच्छे के बारे में लिखा हुआ है। तो हमारा भारत का संविधान, जैसे बहुत सारे देशों के संविधान होते हैं जहाँ पर क्या होता है एक ही टाइप के लोगों को जो है वो अधिकार दिए गए होते हैं, जैसे कि पड़ोस में पाकिस्तान पड़ता है, वहाँ का जो ऊपर का पोस्ट है ना, यानी प्रधानमंत्री, कोई भी आ, मतलब नॉन मुस्लिम नहीं बन सकता, तो ये तो भेदभाव है। बट भारत का संविधान ऐसा नहीं करता, सबको कोई ना कोई, सबको अधिकार दे रखे हैं इक्वल, तो इसलिए हम भारत का संविधान एक सफल संविधान माना जाता है। तीसरा है कि संस्थाओं की संतुलित रूपरेखा। इसका क्या मतलब होता है, आपको पता है भारत में जो है वो तीन जो है वो संस्थाएं हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। विधायिका कानून बनाती है, कार्यपालिका उस कानून को लागू करती है, न्यायपालिका न्याय करती है, कोर्ट वगैरह आते हैं उसके अंदर, ठीक है। तो इनमें है ना सब में बराबर की पावर है। कुछ ऐसे देश होते हैं जिनमें विधायिका के पास ज़्यादा पावर होती है, कार्यपालिका के पास कम होती है, बट ऐसा भारत में नहीं है। भारत में बिल्कुल संतुलित रूपरेखा है और तीनों एक दूसरे पर नज़र रखते हैं। अगर कोई गलत काम करता है, मान लो विधायिका कोई गलत काम कर रही है तो न्यायपालिका उसको रोकती है। अभी हमने देखा था ना, मैंने ऊपर बताया था आपको न्यायिक पुनर्वलोकन, अगर विधायिका कोई गलत कानून बना देती है तो न्यायपालिका उसको रोक देती है। तो इससे पता चलता है भारत में जो संस्था है उनकी संतुलित रूपरेखा है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन, नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आते हैं, भारतीय संविधान की वैधता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का संविधान एक वैध संविधान है जिसकी जो वैध संविधान है और यही चीज़ इसको एक सफल संविधान बनाती है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि भारत का संविधान ऐसे लोगों ने बनाया है जिन पर समाज का अटूट विश्वास था। जवाहरलाल नेहरू, बी आर अंबेडकर, है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऐसे लोग, राजेंद्र प्रसाद, ऐसे लोगों ने हमारे भारत का संविधान बनाया है जिन लोगों को जो आम जनता है उस समय पूछती थी, पूजा तक करती थी उनकी, है ना, अंबेडकर जी वगैरह। तो इससे हमें क्या पता चलता है, और यही चीज़ है आज देखो उस टाइम लोग मानते थे, आज भी हम मानते हैं। क्यों? क्योंकि बेसिकली वो बोलते हैं कि हाँ जी सबका भला हो रहा है, सबका अच्छा हो रहा है। तो भारत का संविधान एक वैध संविधान इसलिए है क्योंकि ऐसे लोगों ने उनको बनाया है जिन जिनको समाज का हर वर्ग जो है उनका आदर करता था। ठीक है जी, क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आ जाते हैं कि संविधान सभा की रूपरेखा बताइए और भारतीय संविधान सभा की रचना और ब्रिटिश मंत्रिमंडल की समिति और प्रस्ताव की गई थी और इस योजना के प्रस्ताव की बताइए। मैं आपको सिंपल समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। आपको ना संविधान सभा की रूपरेखा पूछ सकता है या आपसे पूछ सकता है कि संविधान सभा की कैसे रचना हुई, या संविधान सभा के बारे में एक बड़ा क्वेश्चन आ सकता है छः नंबर का, संविधान सभा के बारे में बताइए, है ना, और ब्रिटिश मंत्रिमंडल के बारे में बताइए। चलो मैं पहले बता देता हूँ भारत का संविधान कैसे बनना शुरू हुआ। बात क्या हुई थी, आपको पता है कि 1945 के अंदर जो है वो ब्रिटिश जो था वो सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर लगा हुआ था। तो उस समय क्या था कि जुलाई 1945 के अंदर एक पार्टी थी लेबर पार्टी, उसने ना भारत का, भारत को बोला कि चलो संविधान बना लो आप, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके लिए, और उस टाइम है ना लॉर्ड वॉवल थे वाइसराय, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, कैबिनेट मिशन भारत में भेजा। 1946 की बात है, आपसे क्वेश्चन भी आ सकता है एक मार्क्स में कि कैबिनेट मिशन को भारत में कब भेजा गया था, 1946 में भेजा गया था। तो उसके बाद है ना भारत के संविधान बनने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हुई थी। ओके, भारत के संविधान में संविधान सभा में टोटल 389 मेंबर थे। 292 जो थे वो किससे लिए गए थे, वो लिए गए थे ब्रिटिश भारत से। किससे लिए गए थे, ब्रिटिश भारत से लिए गए थे। ये देखो, जो बाकी 93 बंदे हैं वो देसी रियासतों से लिए गए थे। देसी रियासतें यानी जो राजा रजवाड़े वाले एरिया से लिए गए थे। और चार, चार वो प्रतिनिधि हैं जो किन एरिया से लिए गए थे, दिल्ली से, अजमेर, अजमेर मारवाड़, कुर्ग से, कुर्ग आपको पता है ना कर्नाटका में पड़ता है, क्लास टेंथ में पढ़ा होगा इंग्लिश वाला चैप्टर, और ब्रिटिश बलूचिस्तान से, बलूचिस्तान पाकिस्तान के अंदर पड़ता है। तो टोटल मिलाओगे तो 389 मेंबर है। ओके, पहली मीटिंग हमारी जो है वो 9 दिसंबर को ही थी 1946 को, याद होगा आपको। दूसरी जो है वो 11 दिसंबर को ही थी 1946 को, ठीक है। और हमारे जो परमानेंट मेंबर थे ना, परमानेंट चेयरमैन थे, है ना, परमानेंट अध्यक्ष जो थे हमारे संविधान सभा के, उनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है जी, याद रहेगा ये, आई होप ये याद रहे आपको। ओके, और टोटल मिला के हमारे संविधान सभा के अंदर हर वर्ग के लोग हैं, मुसलमान भी थे, सिख भी थे, हिंदू भी थे, है ना। ओके, और उसके बाद जो हुआ क्या कि 3 जून 1947 को जो ये बोला गया कि अब पाकिस्तान बनेगा, तो पाकिस्तान से जो भी बंदे आए थे उनको निकाल दिया और एंड में जाके 299 लोग रह गए। और हमारे संविधान पे जब सिग्नेचर करने की बात आई तो सिर्फ 284 लोग जो थे वो उस समय चौबीस जनवरी 1950 को उपस्थित थे, ओके। और बेसिकली हमारे संविधान में टोटल 166 बैठकें हुई हैं, यानी 9 दिसंबर से लेकर 9 दिसंबर 1946 से लेकर 24 जनवरी 1950 तक इस इन टाइम के बीच में एक सौ वन सिक्सटी सिक्स बैठकें हुई है। और कितना टाइम लगा है? दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लगा है, ठीक है जी, क्लियर हो गया। चलो अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे। ये बेसिकली चैप्टर नंबर टेन का क्वेश्चन है, ठीक है, बट मैंने इंक्लूड कर दिया तो आ, अभी लिख दिया, फिर नीचे तो आएगा ही आएगा, देख लेते हैं अब इसको। क्वेश्चन क्या है कि संविधान सभा की विशेषता बताइए। तो सॉरी संविधान सभा लिख दिया मैंने यहाँ पर, रियली सॉरी। संविधान सभा की विशेषता पूछे तो ऊपर वाली चीज़ें ही लिख देनी है, ठीक है, कि संविधान सभा में इतने मेंबर थे, है ना, संविधान सभा संविधान सभा की पहली मीटिंग अब हुई थी, अलग-अलग मेंबर चुने गए थे, यहाँ से यहाँ इतने चुने गए थे, यहाँ से इतने चुने गए थे। अब हम संविधान की विशेषता देखने वाले हैं। रियली सॉरी, रियली देखो इसलिए मैंने बोला था कि वीडियो देखना इंपॉर्टेंट है, ताकि देखो ये छोटी-छोटी चीज़ें यार, इतनी बड़ी PDF बना रहा हूँ तो ऑब्वियसली यार थोड़ी-थोड़ी छोटी बहुत मिस्टेक तो हो ही जाती है, तो इसलिए वीडियो बना रहा हूँ मैं, ताकि कोई दिक्कत हो तो मैं उसको वीडियो के अंदर ही cover कर दूँ। तो अ, भारत के संविधान की विशेषता बताइए। तो पहले तो दुनिया का सबसे बड़ा संविधान है भारत का संविधान। जब मूल संविधान है, जब बना था हमारा संविधान, तो उसमें 395 अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूचियां थी। संघात्मक व्यवस्था है, यानी भारत में केंद्र सरकार भी और राज्य सरकार भी, और पर केंद्र सरकार के पास ज़्यादा शक्तियाँ हैं। दूसरा, भारत का संविधान एक धर्मनिरपेक्ष संविधान है, यानी आ, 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 किसी धर्म के आधार पर नहीं चलता, ठीक है, और सब धर्म धर्म को इक्वल मानता है। नेक्स्ट है एकल नागरिकता। भारत में एकल नागरिकता का सिस्टम है, ठीक है, यानी अगर आप भारत के नागरिक हो तो आप भारत के नागरिक ही रह सकते हो, आप दूसरे देश के नागरिक नहीं बन सकते, ठीक है। चलो, जैसे जैसे पाकिस्तान में, पाकिस्तान में आप अमेरिका पाकिस्तानी सिटीज़न भी रह सकते हो, अमेरिकन सिटीज़न भी रह सकते हो, बट ऐसा इंडिया में नहीं है। अगर आप अमेरिका के सिटीज़न बन जाओगे तो आपको इंडियन सिटीज़नशिप छोड़नी पड़ेगी, ओके। नेक्स्ट है कि भारत के संविधान में बहुत सारे प्रावधान दूसरे देशों से लिए गए हैं, कौन-कौन से लिए थे वो भी हमने ऊपर देख लिए थे। नेक्स्ट है कि वयस्क मताधिकार, वयस्क मताधिकार का मतलब है कि भारत में 18 प्लस जो है वो सबको वोट डालने का राइट है। और मैं आपको बता दूं 1989 में ना, 1989 से पहले ये जो एज है वो 21 थी, आज कितनी है 18 है, बट 1989 से पहले 21 थी, 1989 में चेंज करके उसको 18 कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत का संविधान एक कठोर संविधान भी है, लचीला संविधान भी है। कठोर संविधान का मतलब है कि कोई भी हमारे संविधान को आसानी से चेंज नहीं कर सकता, बट लचीला भी है, इसका मतलब अगर कभी बदलाव आने की ज़रूरत पड़ी और वो बदलाव बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है तो उसमें बदलाव लाया जा सकता है, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि उद्देश्य प्रस्ताविका बताइए, उद्देश्य प्रस्ताविका क्या है। आपको पता होगा कि हमारा जो आप अगर बुक खोलोगे तो बुक में भी एक पेज मिलता है, प्रस्तावना कैसे है, मैं अभी दिखा दूंगा आपको, प्रियम्बल कहते हैं जिसको, तो उसके बिंदु को मैंने हिंदी में थोड़ा समझा रखा है, ठीक है।
क्योंकि बच्चों को वो लैंग्वेज जो बुक के अंदर लिखे हुए उद्देश्य प्रस्ताव उद्देश्य प्रस्तावना की वो बहुत टफ लगती है, तो इसलिए मैंने ईजी करके लिख दिया। सबसे पहले जो भारत है वो एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य है। दूसरा कि ब्रिटिश भारत अधिकार में आने वाले भारतीय क्षेत्र, देसी रियासतें और देसी रियासत देसी रियासतों के बाहर ऐसे क्षेत्र जो भारत में आना चाहते हैं वे संघ कहलाएंगे, ठीक है। और भारत एक संघ होगा, इसका मतलब जो भी एरिया भारत के अंदर आना चाहता है वो संघ का अंग माने जाएंगे और उस वो भारत एक संघ होगा, ठीक है। मतलब भारत एक संघ होगा और जो भी इलाके भारत में मिलना चाहते हैं वो संघ की इकाइयाँ होगी, ठीक है। ये एक बात लिखी हुई है। और संघ की इकाइयों के पास भी अलग-अलग शक्तियाँ होंगी, ये लिखा गया है ना। जैसे आपको पता है पंजाब के पास अलग पावर है, हरियाणा के पास अलग पावर है, है ना, यूपी के पास अलग पावर है, मतलब अपने स्टेट का भी देख सकते हैं वो, और केंद्र सरकार की भी बात माननी पड़ती है उसे। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के सभी लोगों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय वगैरह मिलता है और कानून के समक्ष सबको समानता मिलती है, भाषण का अधिकार है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है और मौलिक स्वतंत्रता की गारंटी भी दी गई है। यानी मौलिक अधिकार को आपसे कोई छीन नहीं सकता और स्वतंत्रता भी दी, दी गई है और सुरक्षा भी दी जाएगी, है ना। यानी किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा, सबके साथ समानता रखी जाएगी, सबको न्याय दिया जाएगा, ये वाला पॉइंट है। नेक्स्ट है कि भारत का संविधान क्या करेगा कि अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्ग, जनजाति, इन लोगों के आगे इन लोगों को समुचित सुरक्षा दी जाएगी और उनको, इनके साथ भेदभाव ना हो, उनको आगे भी बढ़ाया कैसे जाए, इस पे भी ध्यान रखा जाएगा। नेक्स्ट है कि हम क्या करेंगे कि जल से, आकाश से और थल से अपनी रक्षा करेंगे और कानून के अकॉर्डिंग ही अपनी रक्षा करेंगे। ऐसा नहीं है कि किसी भी दूसरे देश, देखो आप कभी नोटिस करोगे ना, हम कभी किसी देश पे पहले हमला नहीं करते, बट करता है तो फिर फिर बातचीत खराब हो जाती है, है ना। पाकिस्तान से पूछ लो ये बात, उनको अच्छे से पता है कि फिर क्या होता है उनके साथ, है ना। तो हम ऐसा, हम पहले कभी नहीं करते, बट ये है कि हम अपनी सुरक्षा करते हैं और अगर कोई फिर पंगेबाजी करता है तो फिर कानून, जैसा हमारे भारत का कानून आज्ञा देता है उस हिसाब से फिर मुंह तोड़ जवाब भी देते हैं। नेक्स्ट है कि भारत जो है वो विश्व शांति और मानव कल्याण के लिए पूरा योगदान देगा। जहाँ पर जैसे आप देखो रशिया और यूक्रेन के बीच में लड़ाई हुई है, तो हम कोशिश कर रहे हैं थोड़ा सा कम करवाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। अ, देखो कोशिश ही कर सकते हैं, है ना, बाकी तो कुछ कर नहीं सकते, बट हम योगदान कर रहे हैं ताकि हम विश्व कल्याण में, शांति में अपना योगदान देने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट है कि संप्रभु और स्वतंत्र भारत तथा इसके संविधान, इसके संविधान की समस्त शक्तियाँ और सत्ता का स्रोत जनता है। यानी भारत के अंदर, भारत जो भी स्वतंत्र है, भारत के अंदर जो भी जो भी अलग-अलग भारत के संप्रभु और स्वतंत्रता, स्वतंत्र भारत की जो भी शक्तियाँ हैं ना, वो सारी की सारी उस, उस शक्ति का स्रोत जो है वो जनता है। यानी सब कुछ जनता के उस पर ही होता है। आपको पता है भारत में इलेक्शन भी जनता के अकॉर्डिंग होते हैं, जो जनता जिसको चूज़ करती है वही पीएम सीएम बनता है। ऐसा नो क्लियर है, कोई दिक्कत है? आगे आ जाते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
आप ना नोटिस कर रहे हो कि चैप्टर वन के थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन है, क्योंकि वो ज़्यादा नंबर का चैप्टर है, आपको पता है, इसी वजह से चैप्टर नंबर वन के ज़्यादा क्वेश्चन है, आपको पता चल जाएगा जब आप ब्लूप्रिंट देखोगे। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि भारतीय संविधान सभा के कामकाज की शैली बताओ। मैं वैसे ही बता देता हूँ, भारत का जब संविधान बन रहा था ना, तो हमने हर एक प्रावधान पे विचार विमर्श किया, बातचीत करी और उसके बाद ही, बातचीत करने के बाद ही वोटिंग वगैरह होती थी, उसी के बाद उसको एक फाइनल संविधान में, अंतिम रूप में हमने डाला था, ठीक है। भारत का संविधान जब बन रहा था ना, तो उस समय मीटिंग में बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनकी आपस में बनती नहीं थी, जैसे जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, बी आर अंबेडकर जी, इन सब की आपस में नहीं बनती थी, ठीक है। हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन सब के आपस में नहीं बनती थी, बट फिर भी ये साथ में आए, है ना, इन्होंने निर्णय लिया। अगर कभी मान लो कोई दिक्कत हो जाती थी तो उसका वोटिंग होती थी, मत विभाजन होकर ही सारी की सारी चीज़ों को क्या किया जाता था, संविधान के अंतिम स्वरूप में डाला जाता था। और ये जो चर्चा होती थी ना संविधान सभा में, उनको अखबारों में भी छपवाया जाता था ताकि लोग जो है उसको पढ़ सके और अगर उनके पास कोई बढ़िया तरीका है, अगर उनके उनके पास कोई बड़ा बढ़िया प्रावधान है तो वो भी इंक्लूड करने की कोशिश करी जाती थी, ठीक है। और भारत भारत के संविधान बनने में आपको पता है, मैंने बता ही दिया था, 166 मीटिंग हुई थी टोटल, ठीक है। चलो बैठकें हुई थी, ये एक नंबर में क्वेश्चन भी आ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार ये। मौलिक अधिकार और नीति निर्देश तत्व में अंतर, नेक्स्ट वाले चैप्टर पे अब हम आ चुके हैं। तो मौलिक अधिकार और नीति निर्देश तत्व में क्या अंतर होते हैं? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मौलिक अधिकार वो अधिकार होते हैं जो सरकार को कुछ चीज़ें करने से रोकती है, जैसे कि एक स्वतंत्रता का अधिकार है। स्वतंत्रता का अधिकार कहता है कि कहीं भी आप जा सकते हो, कुछ भी पहन सकते हो, कुछ भी खा सकते हो, है ना। तो ये जो है जो सरकार है, ऑब्वियस सी बात है, किसी को रोक नहीं सकती कि आप यहाँ जा रहे हो यहाँ नहीं जा रहे। जैसे समानता का अधिकार है, समानता का अधिकार कहता है सबके साथ समान व्यवहार होगा, तो सरकार भेदभाव नहीं कर सकती। तो ये कहता है हमारा मौलिक अधिकार। नीति निर्देश तत्व, नीति निर्देश तत्व क्या करता है, सरकार को प्रोत्साहित करता है आप ये चीज़ करो। जैसे mid day meal, mid day meal although compulsory नहीं है, ऐसा नहीं है कि सरकार को देना ही देना है, नहीं, बट सरकार को प्रोत्साहित किया जाता है कि आप जितना हो सके मिड डे मील दो, लोगों को पेंशन दो, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें, तो ये प्रोत्साहित करने के लिए होती है और कुछ चीज़ें करने से रोकती है। ये नकारात्मक होती है, ऑब्वियस सी बात है। अगर आपके जो मौलिक अधिकार है उसका हनन होगा तो आप जो भी हनन करेगा वो जेल में जाएगा, तो ये नकारात्मक है। बट अगर सरकार नीति निर्देश तत्व करती है, यानी नीति निर्देश तत्व लागू करती है, मिड डे मील वगैरह देती है, तो ये तो सकारात्मक माना जाएगा, पॉजिटिव पॉइंट है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है कि हमारे भाग तीन में लिखा गया और ये भाग चार में लिखा गया है। नीति निर्देश तत्व भाग चार में है और ये जो हमारा मौलिक अधिकार है ये भाग तीन में है। नेक्स्ट है कि मौलिक अधिकार का हनन होने पर आप न्यायालय जा सकते हो, मैंने बोल दिया, बता दिया था आपको। नीति निर्देश तत्व का हनन होने पर आप न्यायपालिका नहीं जा सकते, ठीक है। नेक्स्ट वाले पॉइंट की बात करते हैं, मौलिक अधिकार जो है वो व्यक्ति से संबंधित है, एक व्यक्ति की बात होती है, और नीति निर्देश तत्व जो है वो समाज से संबंधित है। ऐसा नहीं है कि मिड डे मील एक ही बच्चे को मिलता है, सबको मिलेगा, ठीक है। बट मौलिक अधिकार सबके अलग अलग होते हैं, है ना। क्या पता आपके साथ भेदभाव ना हो, मेरा मेरे साथ हो रहा हो, तो ये क्या है, मौलिक अधिकार का हनन है। नेक्स्ट है कि मौलिक अधिकार प्राप्त हो चुके हैं, आपको सिक्स फंडामेंटल राइट हमारे मिल चुके हैं। पहले सात होते थे, एक राइट टू प्रॉपर्टी भी होता था, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, बट वो हट चुका है। अब हमारे छः फंडामेंटल राइट है जो मिल चुके हैं। नीति निर्देश तत्व अभी मिलने रह गए हैं, कुछ ऐसे हैं जो मिलने रह गए हैं। मिड डे मील मिलता है, है ना, कुछ इलाकों में नहीं मिल रहा, तो अभी लागू करने हैं उनको, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगर आपने ये वाला, ये ये जो सामने आपको पिक्चर दिख रही है ना, अगर आपने ये कर ली पिक्चर, तो मैं आपको गारंटी से बता रहा हूँ कि चैप्टर नंबर टू जो है ना आपका, उसमें से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप बहुत आसानी से कर पाओगे, ठीक है। चलो, तो आपको पता है कि भारत के जो भारत का संविधान है उसमें हमें छः मौलिक अधिकार दिए गए हैं। मौलिक अधिकार आपको पता है ना, मौलिक अधिकार सबसे ज़्यादा सर्वोच्च अधिकार माने जाते हैं और ये अधिकार वो होते हैं जिनका हनन होने पर आप कोर्ट में जा सकते हो और सरकार भी ये अधिकार आपसे छीन नहीं सकती। कौन कौन से अधिकार है? समानता का अधिकार, जिसको समता का अधिकार भी कहते हैं कि आपसे कभी भेदभाव नहीं किया जाएगा, है ना। कानून के समक्ष सबको बराबरी दी दी जाएगी, कानून के समक्ष सबको संरक्षण दिया जाएगा, है ना। धर्म, मूल, जाति, धर्म, इनके आधार पे भेदभाव नहीं किया जाएगा। हर जगह पर आपको जाने की आज़ादी होगी, दुकानों पे, होटलों पे, रोजगार के अवसर में समानता दी जाएगी, छुआछूत का अंत होगा और उपाधियों का अंत होगा, ठीक है। स्वतंत्रता का भी ईजी है, है ना, कहीं भी जा सकते हो, है ना, कुछ भी पहन सकते हो, कहीं भी इकट्ठा हो सकते हो, किसी भी हिस्से में बसने की आपको पूरी पूरी आज़ादी है। शिक्षा का भी आपको अधिकार है। आपसे पूछा जा सकता है शिक्षा का अधिकार किसमें आता है, तो स्वतंत्रता का अधिकार में ही हमारा शिक्षा का अधिकार आता है। मैं थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ क्योंकि यार मैं चाहता हूँ जल्दी से जल्दी कवर हो, तो अगर मैं बहुत तेज़ बोल रहा हूँ ना तो आप वीडियो थोड़ी स्लो कर लेना, one zero point seven five कर लेना, कोने से ऐसे ऑप्शन में आता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है कि अपराधियों को भी कुछ वो मिले गए हैं। आपको पता होना चाहिए कि अपराधियों को भी कुछ वो मिले गए हैं, अधिकार मिले हैं। अभी हम पढ़ेंगे उनके बारे में क्योंकि क्वेश्चन आता है अभिव्यक्तियों को अधिकार वगैरह क्या है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है कि हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो भारत का संविधान ये कहता है कि आप बंधुआ मजदूरी नहीं करवा सकते, आप बच्चों से चाइल्ड लेबर नहीं करवा सकते, जोखिम भरे काम वगैरह नहीं करवा सकते और मानव तस्करी नहीं कर सकते, इंसानों को बेच और खरीद नहीं सकते, ठीक है। नेक्स्ट है कि धार्मिक स्वतंत्रता का भी अधिकार है, आप कहीं भी इकट्ठा हो सकते हो, पूजा कर सकते हो, है ना। आप आपको पूरी पूरी आज़ादी है कि अपने धर्म के बारे में दूसरों को बता सकते हो, ऑल्दो फोर्स नहीं कर सकते अपना धर्म ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। और आप शैक्षिक संस्थानों में भी बेसिकली उपासना की उपस्थित होने की स्वतंत्रता है, ठीक है। जो भी शैक्षिक धार्मिक शिक्षा भी दी जा सकती है, ठीक है। जैसे कि मदरसे होते हैं उसमें पढ़ाई जाती है कुरान वगैरह के बारे में, तो आप पढ़ा सकते हो, ठीक है। क्योंकि मतलब मदरसे तो जहाँ तक मेरे को पता है वो तो होता ही है, फिर अलग धार्मिक स्वतंत्रता का बन जाता है वो तो, है ना, अलग जैसे कम्युनिटी बेस पे। गुरुद्वारे में भी सिखाते हैं जहाँ तक मेरे को याद है, है ना, गुरुमुखी कहते हैं ना उनको, मेरे को करेक्ट करना अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो, ठीक है। गुरुमुखी बोलते हैं, गुरुमुखी बोलते हैं जहाँ तक मेरे को याद है, पंजाबी लैंग्वेज जो लिखी जाती है। चलो आ जाते हैं जी। तो सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार होते हैं। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार क्या कहते हैं? अब आप बोलोगे सर शिक्षा का अधिकार और सांस्कृतिक और शिक्षा, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार सेम नहीं है, बिल्कुल अलग है।
शिक्षा का अधिकार कहता है आपको पढ़ने लिखने की आज़ादी है। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार ये कहता है कि आपको अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करने की पूरी पूरी आज़ादी है। जैसे क्या भारत में आपने, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों को पढ़ाता हूँ जो कि गुजराती हैं, तो उन्होंने मेरे को ये बात बताई कि सर बहुत सारे ऐसे स्कूल होते हैं जो गुजराती स्कूल होते हैं। मेरे को पता है पंजाबी स्कूल तो मैंने पता है, मैंने देखे हैं पंजाबी स्कूल, मैंने गुजराती स्कूल कभी नहीं देखे थे। तो उन्होंने बताया सर गुजराती स्कूल भी होते हैं। तो क्या गुजराती स्कूल खोलने की परमिशन है? द आंसर इज़ येस। आप अपनी लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करके खोल रहे हो तो ऐसे आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, भारत से है ना, जब 1947 में बहुत सारे चाइनीज़ भी इंडिया के अंदर आए थे, वो बहुत प्रभावित हुए थे गांधी जी से, तो भारत के अंदर आए थे और फिर वो यहीं पर होकर रह गए, यहीं पर। अब वो अपनी लैंग्वेज में कुछ लिखते हैं, क्या उन्हें रोक सकते हैं? नहीं। क्यों नहीं रोक सकते? उनको सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार है। नेक्स्ट नेक्स्ट है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। मैं डायरेक्टली आपको बता देता हूँ, आपको ना एग्जाम में सिंपल क्वेश्चन आएगा कि भारत के अंदर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मौलिक अधिकार हमारा कौन सा है संविधान के अंदर, तो आपको लिखा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। याद है ना? देखो मौलिक अधिकार को अलग, ये मौलिक अधि, मौलिक जो अधिकार होते हैं हमारे, उनको ना ज़्यादा स्पेशल क्या चीज़ बनाती है? उनको ज़्यादा स्पेशल ये चीज़ बनाती है कि उनका हनन होने पर आप कोर्ट में जा सकते हो। तो यही कहता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार कि अगर आपके किसी भी मौलिक अधिकार का हनन हो तो आप न्यायपालिका जा सकते हो, है ना। देखो आ, बाकी सारे इंपॉर्टेंट है, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, क्योंकि यही एक ऐसा हमारा मौलिक अधिकार है जो कि हमारे मौलिक अधिकार को पावरफुल बनाता है। नहीं तो मौलिक अधिकार तो नॉर्मल अधिकार की तरह ही होते है ना, बट आप मौलिक अधिकार के हनन होने पर कोर्ट में जा सकते हो, यही चीज़ तो उसको अलग बनाती है, है ना। चलो अब आ जाते हैं नीचे वाले क्वेश्चन पे। ऑल्दो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है? क्योंकि <laughs> ये कंट्रोवर्शियल है तो आता नहीं है ऐसे कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन, बट मैं बता देता हूँ क्वेश्चन क्या है। बेसिकली देखो होता क्या है कि आपको पता है कि अभी हमने पढ़ा था ऊपर समता का अधिकार, समता के अधिकार में हमने देखा था कि है ना जॉब में सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। अब कुछ चीज़ें होती है जैसे एक आरक्षण होता है, आपने सुना होगा आरक्षण। आरक्षण का मतलब होता है कि S C S T O B C के जो बच्चे होते हैं उनको क्या किया जाता है कि रिजर्वेशन दी जाती है जॉब में, कॉलेज में, है ना। क्या ये सही है या ये गलत है? ये क्वेश्चन आ सकता है आपको। क्या ये हमारे मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है? तो मैं आपको बता दूं आरक्षण जो है वो हमारे मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि समानता का मतलब सबको समान चीज़ें प्रोवाइड करना नहीं होता, समानता का मतलब होता है सबको समान लेवल पे लाना, ठीक है। देखो जैसे मान लो आपके क्लास में कोई ऐसा बच्चा है जिसको देखने में बहुत प्रॉब्लम आती हो, स्पेशल बच्चा है, उसको देखने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, तो आपके लिए बनता है पचास नंबर का क्वेश्चन पेपर, उसके लिए बनता है तीस नंबर का क्वेश्चन पेपर। तो आप क्या टीचर से लड़ोगे कि यार हमको तीस पचास का दिया उसको तीस नंबर का क्यों? नहीं, पता है क्यों? क्योंकि आपके लिए जितना पचास नंबर का क्वेश्चन टफ है ना क्वेश्चन पेपर, उसके लिए उतना ही तीस नंबर का टफ है और शायद ज़्यादा ही टफ होगा।
तो इक्वल तो नहीं है ये ये इक्वल चीज़ नहीं दी आपने, बट इक्वालिटी लेकर आए हो आप। तो वही चीज़ है कि आरक्षण बेसिकली इसलिए दिया जाता है क्योंकि S C S T community और ओ बी सी कम्युनिटी जो है वो थोड़ा सा पीछे रह गए है, उनको आगे बढ़ाने के लिए आरक्षण दिया जाता है। और ये आ, जो राज्य सरकार होती है, जो केंद्र सरकार होती है, उनके पास पूरा पूरा अधिकार है, वो चाहे तो किसी विशेष वर्ग के बढ़ावे के लिए उनको आरक्षण दे सकती है। ठीक है, अब अनुच्छेद 21 नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अनुच्छेद 21 क्या है और आरोपी के अधिकार बताइए। पहले तो हम अनुच्छेद 21 कहते हैं। अनुच्छेद 21 बड़ा सिंपल है, इसको इंग्लिश में कहते हैं right to life and personal liberty. इस अनुच्छेद के अंदर ये बोला गया है कि किसी भी बंदे की लाइफ को नहीं छीना जा सकता, उसके प्राण को नहीं छीना जा सकता बिना आ, कानून की आज्ञा के। मेरी बात समझ समझ सकते समझ पा रहे हो आप? मतलब आपने एक बात नोटिस करी होगी, अगर मान लो कभी आपने सुना होगा एनकाउंटर वर्ड, आप पता है कोई पुलिस वाला अगर एनकाउंटर करता है तो उस पर भी एफ आई आर होती है। अब आप बोलोगे सर एनकाउंटर, चाहे वो बंदा क्रिमिनल ही क्यों ना हो, उन्होंने किसी क्रिमिनल को ही क्यों ना मारा हो, उस पर एफ I R, पुलिस वाले पे एफ I R होती है। क्यों? क्योंकि बोला जाता है कि किसी भी बंदे को अधिकार नहीं है, चाहे वो पुलिस ऑफिसर क्यों ना हो, किसी भी बंदे को अधिकार नहीं है किसी दूसरे की जान को लेने का। आप किसी किसी बंदे से उसकी जान से तभी छीनी जा सकती है जब तक जब कोर्ट कोई ऑर्डर दे, ठीक है, अन्यथा नहीं छीनी जा सकती उससे, उसकी जान नहीं ली जा सकती, ठीक है। चलो जी, अब आरोपी के क्या अधिकार होते हैं? सबसे पहले आरोपी का अधिकार होता है कि किसी एक अपराध की सज़ा उसे दो बार नहीं मिल सकती। ऐसा नहीं है कि मान लो किसी ने कोई क्राइम करा, उसको सज़ा मिल गई, अब जैसे ही वो बाहर निकला पुलिस वाले आए कि चलो जी दोबारा चलो, अब वो बोलता है क्यों? कहते जी आपने ये करा, अरे भुगत तो ली सज़ा, दोबारा क्यों जाना है, है ना। तो ये होता है। दूसरा पॉइंट है, कोई भी कानून आ, कोई भी कानून किसी भी कार्य को, अच्छा कोई भी कानून किसी भी कार्य को पिछली तारीख से अपराध घोषित नहीं कर सकेगा। इसका मतलब है कि कोई कानून आ, मतलब कोई क्राइम आपने बहुत पहले करा हो, उसकी सज़ा आपको आज नहीं मिल सकती, ठीक है, पिछली तारीख की सज़ा आपको आज नहीं मिल सकती। और नेक्स्ट है कि आप है ना अपने खिलाफ गवाही नहीं दे सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहले क्या होता था, पुलिस वाले मार वार के लोगों को बोलते थे कबूल करो कबूल करो, तो फिर कोर्ट ने बोला कि भाई अगर आप मार रहे हो किसी को तो ऑब्वियस सी बात है वो तो बचने के लिए बोल ही देगा, तो इसलिए आप एक बंदे की गवाही खुद की नहीं, आपने ना कभी कभार नोटिस करा होगा, अभी कुछ ही टाइम पहले हुआ था, एक केस हुआ था, एक रेप केस हुआ था, जहाँ पर चार लोगों ने आकर बोल दिया था कि जी हाँ हमने ही रेप किया, फिर भी उन पे केस की पूरी कार्रवाई चली, डायरेक्टली उनको सज़ा नहीं दी। अब बोलोगे सर क्यों नहीं दी? इसलिए नहीं दी, क्या पता वो जो चार लोग हैं उन्होंने कुछ किया ना हो, बट वो पैसे के लालच में, क्या पता किसी अमीर बंदे ने करा हो, पैसे के लालच में घर की स्थिति अच्छी ना हो और उन्होंने अपने ऊपर ले लिया हो ताकि उनको कुछ पैसे मिल जाए उनकी फैमिली को उनके जाने के बाद। तो इसी वजह से क्या किया जाता है कि क्या आप देखो, आपको लग रहा होगा सर ऐसे कौन करेगा, बट होते हैं बहुत सारे लोग, लोग तो फट जाते हैं, <laughs> आपने देखा होगा, है ना, मतलब वो टेररिस्ट वगैरह देखो, उनकी मोटिवेशन क्या होती है, वो मतलब फटने को तैयार है, है ना। तो यहाँ पर तो सिर्फ जेल जाने की बात हो रही है, तो इसी वजह से खुद के खिलाफ आप गवाही नहीं दे सकते, तो इसलिए खुद की गवाही नहीं मानी जाती, उस पर भी पूरी कार्रवाई की जाती है। अब निवारक नज़रबंदी क्या होता है? देखो निवारक नज़रबंदी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि एक स्वतंत्रता का अधिकार होता है। स्वतंत्रता का अधिकार ये कहता है कि आप कहीं भी जा सकते हो, है ना, कुछ भी पहन सकते हो, कहीं भी घूम सकते हो। बट है ना, निवारक नज़रबंदी ये कहता है कि सरकार को, निवारक नज़रबंदी है क्या मैं बता देता हूँ आपको, कि अगर सरकार को कभी किसी व्यक्ति पे शक हो ना तो उसे वो तीन महीने के लिए जेल में डाल सकती है, ठीक है। अगर उसे ये शक हो कि ये बंदा आगे जाकर कुछ कर सकता है। मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूँ। मान ले, मान लो कि पाकिस्तान से कोई बंदा आता है, ठीक है, उसने अभी तक कुछ करा नहीं है, बट हमें शक है वो कुछ कर सकता है, तो क्या हम वेट करेंगे कुछ करेगा तभी पकड़ेंगे क्या? नहीं ना, हमें तो पता है ना कि यार कुछ कर सकता है तो इसे पहले ही पकड़ के रखो। तो इसलिए निवारक नज़रबंदी करी जाती है, क्योंकि मान लो उसने कोई बम वम फोड़ दिया, उसके बाद लोग मर गए, उसके बाद उसको पकड़ने का क्या फ़ायदा है ना, पहले पकड़ो ताकि लोगों की जान बच सके। तो इसलिए निवारक नज़रबंदी जो है वो स्वतंत्रता का अधिकार का हनन नहीं करती, क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है। इसमें बट कभी कभार क्या करती है सरकार, निवारक नज़रबंदी का दुरुपयोग भी करती है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको इसका एक और एग्जांपल देता हूँ। जब जम्मू कश्मीर के अंदर तीन सौ सत्तर हटा था ना, तो बहुत सारे जो जम्मू कश्मीर के नेता है ना, उनको घर में रखा गया था, उनको हाउस अरेस्ट कर दिया गया था, डिटेन कर दिया गया था, निवारक नज़रबंदी कर दी, नज़रबंद कर दिया था उनको। आप बोलोगे सर तो कर सकते हैं, बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। उन्होंने कुछ करा नहीं है, बट डर ये था कि अगर वो कुछ बोले जिससे दंगे भड़के, लोग मरे, खून खराबा हो, तो इससे अच्छा पहले उनको रखो, ठीक है। तो आप ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने के लिए रख सकते हो, फिर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ता है, वहाँ पर फिर वो तय करते हैं कि आगे इनको आगे जेल में, आगे घर पे हाउस अरेस्ट रखना है, जेल में रखना भी है या नहीं रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिया था। सबसे महत्वपूर्ण हमारा मौलिक अधिकार कौन सा है, मैंने आपको बता दिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ना इसको, इस संविधान के मौलिक अधिकार को, किसको, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भारत के संविधान की हृदय और आत्मा का है, ठीक है, क्योंकि ये एक ऐसा मौलिक अधिकार है जो बाकी मौलिक अधिकार को ज़्यादा पावरफुल बनाता है, ठीक है। और इसका उल्लंघन होने पर, और यही मौलिक संवैधानिक उपचारों का अधिकार ही कहता है कि अगर आपके किसी भी मौलिक अधिकार का हनन हो तो आप कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है। और है ना, जब आप कोर्ट में जाते हो तो ऑब्वियसली बात है कुछ कोर्ट कुछ ऑर्डर देगा, है ना, कोर्ट कुछ ऑर्डर देगा और उन्हीं ऑर्डर को कहा जाता है रिट। क्या कहा जाता है? रिट। और यही छः रिट जो है, पांच रिट जो है वो आपके सामने लिखे है। कौन कौन से? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेध आदेश, अधिकार पच्छा और उत्प्रेषण रिट। ये आपको अलग अलग भी आ सकता है और आपको पूरा भी आ सकता है कि ये बताओ कि भारतीय संवैधानिक उपचारों के अधिकार में कौन कौन से मौलिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक है जी। पहले तो पढ़ते हैं हम बंदी प्रत्यक्ष, बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण ये कहता है कि अगर किसी भी व्यक्ति को, अगर कोर्ट ये पाती है, न्यायपालिका ये पाती है कि किसी भी व्यक्ति को पकड़ा गया है और गलत तरीके से उसको गिरफ्तार किया गया है, तो उस गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को छोड़ने की परमिशन, छोड़ने की आज़ादी, मतलब छोड़ने के लिए आदेश दे सकता है कोर्ट। इसको कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। मान लो मेरे को पुलिस वाले आए, गलत तरीके से पकड़ के लेके चले गए, जब तक, जबकि मैंने कुछ किया भी नहीं, ना ही उन्होंने बताया कि मेरे को क्यों पकड़ा जा रहा है।
ठीक है, फिर मैं, मैंने कोर्ट में डाल दिया संवैधानिक उपचारों का अधिकार के मैं यार मेरे को पता नहीं क्यों पकड़ लिया इन्होंने, है ना, मेरा तो अधिकार है, मैं कहीं भी जा सकता हूँ, कहीं भी घूम सकता हूँ, इन्होंने मेरे को पकड़ कैसे लिया। फिर कोर्ट देखती है हाँ यार इसको तो गलत तरीके से पूछा गया, फिर वो पेज पे लिख देगी, जब वो ऑर्डर देगी ना कोर्ट तो पेज पे लिख देगी बंदी प्रत्यक्षीकरण, और मेरे को फिर रिहा कर दिया जाएगा क्योंकि मेरे को गलत तरीके से पकड़ा गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट है परमादेश। परमादेश कहता है कि अगर कोई भी बंदा अपनी सर्व सार्वजनिक पद पे बैठ बैठा हुआ हो और वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहा जिसकी वजह से दूसरे के मौलिक अधिकार का हनन हो रहा हो, ठीक है, तो परमादेश लगाया जाता है उस समय। इसका क्या मतलब है, मान लो कि आ, मैं कोई गवर्नमेंट ऑफिस में गया, वहाँ पर सबसे फॉर्म कलेक्ट किए जा रहे हैं, सबकी बात सुनी जा रही है, मेरी नहीं सुनी जा रही, भेदभाव हो रहा है ना मेरे साथ। उस वो बंदा अपना काम ढंग से नहीं कर रहा जिसकी वजह से मेरे, मेरे एक तरह से समानता के अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, तो मैं कोर्ट में जाऊँगा, कोर्ट क्या करेगी, परमादेश लिख देगी और उसके बाद उस बंदे पे कार्रवाई होगी, ठीक है। निषेध आदेश का मतलब क्या है कि अगर कोई ऊपरी अदालत, ठीक, मान लो कोई निचली अदालत है, आपको पता है ना कि तीन तरह अदालत की होती है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होती है, हाई कोर्ट होती है, सुप्रीम कोर्ट होती है। मान लो हाई कोर्ट ने कुछ गलत फैसला सुनाया, ठीक है, और जब सुप्रीम कोर्ट में केस गया तो सुप्रीम कोर्ट को पता चला यार इसने तो गलत आदेश सुना है, तो उसको रोक लगा सकती है। इसी को कहते हैं निषेध आदेश, यानी जो नीचे की कोर्ट ने अगर कुछ आदेश दिया है तो उस पर रोक लगा सकती है अगर गलत अ, अ, उनको लगता है कि उन्होंने कुछ गलत आदेश दिया है। नेक्स्ट है अधिकार पृच्छा। अधिकार पृच्छा ये कहती है कि अगर कोई बंदा एक जॉब पे बैठा है, गवर्नमेंट जॉब पे बैठा है और वो उसके लायक नहीं है, आपने सुना होगा ना पैसे दे के बन जाते हैं लोग, है ना, पैसे दे के बन जाते हैं, फिर बाद में पता चलता है यार ये तो इस पोस्ट के लायक नहीं है, तो उस पर अधिकार पृच्छा लगाया जाता है और उस पर कार्रवाई होती है। लास्ट है उत्प्रेषण रिट। उत्प्रेषण रिट ये कहती है कि ना अगर निचली अदालत कोई केस लड़ रही हो, है ना, निचली अदालत जैसे हाई कोर्ट में कोई केस चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट को लगता है यार ये हाई कोर्ट है ना ये केस संभाल नहीं पाएगी, तो वो अपने ऊपर ट्रांसफ़र कर लेती है, तो उसको कहते हैं उत्प्रेषण रिट, और हाई कोर्ट को मना कर देती है आप मत करो हम करेंगे इसको का फैसला, ठीक है। चलो ये दो मात्रा नहीं है, ऊपर भी आप देखोगे ना रिटो रिट वाले में जो मैंने लिखा है उसमें दो मात्रा नहीं है, दिखा देता हूँ मैं आपको, ये है ना, ठीक हो जाता है। हिंदी में टाइप कर रहा हूँ इतनी सारी तो आपको पता ही है यार थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, मेहनत कर रहा हूँ तो, है ना, बहुत टफ होता है हिंदी में टाइप करना, बहुत सारे लोगों को लगता है बहुत ईजी होता है, बहुत ही ज़्यादा टफ होता है, ठीक है जी। चलो जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नीति निर्देश तत्व का उद्देश्य बताइए, यानी जो नीति निर्देश तत्व हैं वो क्यों दिए जाते हैं। तो इसका उद्देश्य है लोगों का कल्याण होना, वही डबल मात्रा हो गई, लोगों का कल्याण होना, समाज का विकास होना, राजनीतिक न्याय दिलाना, लोगों का जीवन स्तर ऊंचा उठाना, है ना, संसाधनों में समान वितरण करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना, ये सारी की सारी चीज़ें करी जाती है। इसका एग्जाम्पल क्या है, नीति निर्देश तत्व क्या हो सकते हैं, जैसे मिड डे मील एक एग्जाम्पल दिया मैंने, है ना, और क्या है समान नागरिक कानून जिसको यूसीसी बोलते हैं, अभी एक राज्य की सरकार लेकर आई है, अगर आपको याद है तो आप मेरे को बताना कौन से राज्य की सरकार जो है वो यूसीसी लेकर आई है, ठीक है।
चलो, और मद्यपान में निषेध, यानी जो मदिरा वगैरह होती है, लिकर वगैरह, शराब वगैरह, उसमें बैन होना चाहिए, है ना। ये नीति निर्देश तत्व है, है ना। रोकना चाहिए, बड़ा फोर्स नहीं कर सकते रोकने के लिए सरकार को, ठीक है। जैसे आपने देखा हो किसी किसी राज्य में बैन है, किसी किसी राज्य में शराब बैन नहीं है, तो ये क्या है, ये दिखाता है कि जो शराब है वो नीति निर्देश तत्व में आता है, वो स्टेट की मर्जी है, वो करना चाहे बैन या नहीं करना चाहे। घरेलू उद्योगों को बढ़ावा देना, है ना, उपयोगी पशुओं को मारने पर रोक लगाना, ग्राम पंचायतों को प्रोत्साहन देना, तो ये कुछ नीति निर्देश तत्व हैं हमारे, ठीक है। अब आते हैं जी नीचे, ये कुछ अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, ठीक है, जो जिसके चांसेस कम रहते हैं आने के, बट मैंने आपको पहले बता दिया। संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार 1978 के अंदर जनता पार्टी ने हटा दिया था और ये अनुच्छेद 300 ए में आता था या 300 क में आता था या 300 ए के अंदर आता था, और अब इसको एक नॉर्मल कानून बना दिया गया है। यानी अगर मान लो सरकार आपसे कोई ज़मीन लेती है तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते, क्यों? क्योंकि आपका ये मौलिक अधिकार नहीं है, ठीक है, आपको सरकार से ही बात करनी पड़ेगी, आप डायरेक्टली कोर्ट में नहीं जा सकते। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत? चलो, और ये जो है वो 44 संविधान संशोधन में अगर आपसे पूछा जा सकता है कि संपत्ति का अधिकार है ना कौन सी कौन से वे संशोधन में हटाया गया था, तो आपको याद रखना है 44वें संशोधन में, ठीक है। चलो, बाकी ये मौलिक कर्तव्य लिखे हैं, आपको पता है कि हमारे कुछ मौलिक कर्तव्य भी है, ड्यूटी भी है, जैसे कि पर्यावरण की सुरक्षा करना, देश की रक्षा करना, नियम का पालन करना, भाईचारा बढ़ाना, है ना, ये सारी की सारी चीज़ें हमारे मौलिक क्या है, कर्तव्य है। और इसको बयालीसवें संशोधन में ऐड किया गया था 1976 में, याद रखना ये 1976 में ऐड किया गया था बयालीसवें संशोधन में। चलो जी, और बाकी ये मानव विकास आयोग है, मानव अधिकार आयोग है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है, ये बेसिकली बना था 10 दिसंबर, बिल्कुल 10 दिसंबर 1993 को हमारा, और 10 दिसंबर 1993, 10 दिसंबर को हर साल जो है वो राष्ट्रीय मानव दिवस भी आता है, याद रखना, एक मार्क्स में क्वेश्चन भी आ सकता है। तो बेसिकली इसमें पहले तो मैं बता दूं 1993 में बना था, इसमें टोटल 5 मेंबर होते हैं। एक तो होता है हमारा सुप्रीम कोर्ट का फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, एक होता है हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस, और एक होता है नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट का जज, रिटायर्ड जज होते हैं तीनों के तीनों। और दो ऐसे लोग होते हैं जिनको मानवाधिकार के बारे में पता होता है। ये बेसिकली ये देखते हैं कि कि दंगे वगैरह हो रहे हैं तो उन पर रिपोर्ट बनाना, देखना किसी के साथ कुछ गलत ना हो रहा हो, पुलिस ज़्यादा लोगों के साथ कुछ गलत ना करे, मृत्यु में अगर किसी बंदे को पकड़ा गया और हिरासत में उसकी मृत्यु हो जाती है तो उस पर कार्रवाई कर वगैरह करना, है ना, बलात्कार अगर कुछ हुआ है तो उस पर करना, उस पर क्या कह सकते हो, रिपोर्ट वगैरह बनाना, ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो करती है हमारी कौन, मानव आयोग, मानव अधिकार आयोग। मैं एक बार टाइम देख लेता हूँ, बयालीस, ठीक है, चलो हो जाएगी, कोशिश करेंगे कि हो जाए कंप्लीट। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, सर्वाधिक वोट पाने वाले की जीत और समानुपातिक प्रतिनिधित्व। मैंने आपको बताया था ना भारत में, पहले तो मैं आपको बता दूं भारत में जो इलेक्शन का सिस्टम है ना उसको कहते हैं सर्वाधिक वोट वोट पाने वाले की जीत। ये हमने कहाँ से लिया था, कौन से देश के संविधान से लिया था, याद है ना, ब्रिटिश संविधान से लिया था, ठीक है। चलो ब्रिटिश संविधान से लिया था। और समानुपातिक प्रतिनिधित्व में अंतर बताइए, इन दोनों में अंतर देख लो पहले क्या है।
चलो, सबसे पहले है कि संवैधानिक वोट पाने वाले की जीत में क्या होता है कि पूरे भारत को या पूरे देश को है ना अलग अलग छोटी छोटी इकाइयों में बांट दिया जाता है। बट समानुपातिक प्रतिनिधित्व में क्या होता है कि पूरे देश को एक ही इकाई मानी मानी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि हर निर्वाचन क्षेत्र में केवल एक ही प्रतिनिधि चुना जाता है। आपको पता है जैसे कि आपका इलाका है, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, दिल्ली में आ, मैं रहता हूँ, तो जिस भी एरिया के अंदर मैं रहता हूँ ना वहाँ पर चार अलग अलग पार्टी खड़ी हुई, जीतेगा तो एक ही बंदा है ना, तो ये बता रखा है। बट निर्वाचन क्षेत्र में है ना कई प्रतिनिधि चुने जा सकते हैं। ये है ना बेसिकली इसराइल में यूज़ होता है। इसराइल में क्या होता है, इसराइल के अंदर जैसे कि मान लो इलेक्शन हो रहे हैं, तो इलेक्शन में ए पार्टी को मिले ट्वेंटी परसेंट वोट, तो ट्वेंटी परसेंट लोग ए पार्टी के पार्लियामेंट के अंदर बैठेंगे, ये सिस्टम चलता है। और मान लो दूसरी पार्टी को मिले, बी पार्टी को मिले थर्टी परसेंट वोट, तो बी पार्टी के थर्टी परसेंट वोट थर्टी परसेंट बंदे बैठेंगे अगर थर्टी परसेंट वोट मिले उनको उनको है ना। तो बट यहाँ पर क्या होता है, एक ही जीतेगा, बट यहाँ पर अलग अलग लोग जितने परसेंट वोट मिले उसके हिसाब से जीतते हैं, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है कि यहाँ पर आप प्रत्याशी को वोट देते हो, है ना, आपको पता होता है कौन बंदा खड़ा हुआ है, A B C D, but यहाँ पर आप पार्टी को वोट देते हो। नेक्स्ट पॉइंट कि पार्टी को प्राप्त होने वाले वोटों का अनुपात से अधिक या कम सीटें मिल सकती हैं। इसका मतलब क्या है, ये बहुत ही डीप है समझाना, मेरे को इसको आधा घंटा लगेगा समझाने में, डोंट वरी, अगर मैं चैप्टर वाइज इसकी वीडियो अपलोड करूँगा तो समझा दूंगा, बट मैं आपको बता देता हूँ। ऐसा हो सकता है कि किसी पार्टी को 48% वोट मिले हों, किसी पार्टी को 48% वोट मिले हो और उसको सीटें 80% मिल सकती है, ऐसा हो सकता है, बट ऐसा यहाँ पर नहीं हो सकता, ठीक है। चलो, दूसरा है कि आपको जीतने के लिए 51% प्लस वन वोट चाहिए, है ना, इलेक्शन में जीतने के लिए। आपको पता है ये भी हमारे, जैसे कि मान लो आप किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में रह रहे हो, वहाँ पर अगर कोई बंदा जीत रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको बहुमत मिले। इसका मतलब मैं समझाता हूँ, आपके एरिया में चार बंदे खड़े हुए हैं, ए बी सी डी, तो ज़रूरी नहीं है कि 51% वोट लाने हैं तभी आप जीत पाओ, नहीं। अगर मान लो किसी के 30% आए, इसके 20%, इसके 20%, इसके 20%, तो जिसके सबसे ज़्यादा होंगे वो जीत जाएगा। तो 51% प्लस वन वोट लाना ज़रूरी नहीं है, बट इसमें ज़रूरी है, बहुमत होना ज़रूरी है। और ये यूज़ होता है यूनाइटेड किंगडम में और भारत में होता है इसराइल में और नीदरलैंड में, ठीक है। चलो जी, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। ऊपर वाला क्वेश्चन क्या था? ओके, दो क्वेश्चन मिला आ, मिला दिया मैंने कि भारत ने सर्वाधिक वोट पाने वाले की जीत को क्यों चुना। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने ये चुनाव प्रणाली क्यों चुनी? सबसे पहले तो भारत जैसे बड़े देश के अंदर ये सबसे सही सिस्टम बैठता है। दूसरा है ये बहुत ही सिंपल है। तीसरा है कि इस प्रणाली के अंदर क्या होता है कि लोगों को वोट दिया जाता है, कोई प्रतिनिधि जीतता है तो वो ज़्यादा जिम्मेदार जिम्मेदारी से काम करता है, ठीक है। ओके, अपनी जिम हाँ वही लिखा है, अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं सकता वो, ठीक है। नेक्स्ट है ये स्थिर सरकार का गठ गठबंधन करती है, स्थिर सरकार बनी रहती है।
और नेक्स्ट पॉइंट है कि यह विभिन्न वर्गों के लोगों को एकजुट करता है, ठीक है। यह राष्ट्रीय हितों व सेवा के लिए एक उपयुक्त प्रणाली है। ओके, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। चुनाव प्रणा चुनाव आयोग के काम बताओ। आपको पता है चुनाव आयोग क्या काम करता है? तो सिंपल है, चुनाव आयोग क्या करता है? वोटर लिस्ट बनाना, है ना, चुनाव की डेट निश्चित करना, जो चुनाव चुनाव के टाइम में जो लोग रहेंगे उनको ट्रेनिंग वगैरह देना, ये देखना कि चुनाव निष्पक्ष तरीके से हो, अगर कहीं पर गलत तरीके से चुनाव हो रहे हैं तो उनको रद्द करवाना, दोबारा चुनाव करवाना वहाँ पर। और अगर कोई बंदा, अगर कोई प्रतिनिधि चुनाव के जो रूल्स होते हैं उनको अगर ढंग से पालन नहीं कर रहा तो उसकी जो प्रतिनिधि है उसको रोकना, यानी उसको उसकी नॉमिनेशन को रोकना, जो उसका नामांकन कर करा है उसने इलेक्शन में लड़ने के लिए, उस पर रोक लगाना। और लास्ट है ये चुनाव चुनाव जो पार्टी होती है, निर्वाचन पार्टी होती है, उनको चुनाव चिन्ह भी आवंटन करता है, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय चुनाव प्रणाली में सुधार के लिए किन्हीं छः सुझावों का वर्णन कीजिए। अगर आप चाहते हो कि भारत के चुनाव प्रणाली में सुधार हो तो छः प्रणाली का वर्णन, कुछ कोई भी छः सुझाव बताइए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला और ऊपर वाला चुनाव आयोग के काम देख लो अब क्या क्या है हमारे। पहला है कि चुनाव व्यवस्था को सर्वाधिक मत से जीत वाली प्रणाली के स्थान पर किसी प्रकार, मतलब ये बोला गया है कि भारत में जो चुनाव प्रणाली यूज़ होती है ना, सर्वाधिक मत पाने वाले की जीत की प्रणाली, उसकी जगह हमें समानुपातिक प्रतिनिधि का यूज़ करना चाहिए। पहला पॉइंट ये है। दूसरा, वन थर्ड सीटें जो है वो महिलाओं के लिए आरक्षित कर देनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है कि चुनाव राजनीति में जो धन होता है ना, धन का प्रभाव जो है वो कम से कम करना चाहिए और जो खर्चे होते हैं ना उसका वो खर्चे खुद उठाने चाहिए सरकार को, चुनाव के खर्चे। आप बोलोगे सर चुनाव के खर्चे खुद क्यों उठाने चाहिए सरकार को, सरकार क्यों पैसे दे कोई बंदा अगर इलेक्शन लड़ रहा है? तो माना जाता है कि जो अच्छे लोग हैं ना वो बेसिकली इलेक्शन में इसलिए नहीं आते, पॉलिटिक्स में इसलिए नहीं आते क्योंकि यहाँ तो उनके पास पैसे नहीं होते, है ना। तो ये प्रॉब्लम खर्च कर, ये प्रॉब्लम ख़त्म करने के लिए सरकार को बेसिकली उनको पैसे वगैरह देना चाहिए। नेक्स्ट है, अगर कि कोई बंदा फौजदारी या किसी गलत मुकदमे में हो, उस पर पहले से केस हो रखा हो, तो उसको नहीं रोक लगा देनी चाहिए चुनाव में लड़ने से। नेक्स्ट है कि चुनाव प्रचार के अंदर जाति धर्म के आधार पर जो है अपील जो है उसको पूरी तरीके से बंद कर देना चाहिए। और लास्ट है, राजनीतिक दलों के कार्य प्रणाली को नियंत्रण करने के लिए मतलब पारदर्शिता लानी चाहिए, यानी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर भी बेसिकली वही बंदा पॉलिटिकल पार्टी का लीडर बन पाए जो कि सही में आ, उस पोस्ट के लायक हो, उसके लिए भी हमें कुछ कानून बनाने चाहिए, कुछ सुधार करने चाहिए। तो ऐसे भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि लोकसभा और विधानसभा के सदस्य की योग्यता बताइए। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि लोकसभा और विधानसभा के सदस्य बनने की क्या योग्यता है। 25 साल उम्र होनी चाहिए। और विधान परिषद के लिए देखो, लोकसभा और विधानसभा के लिए 25 साल उम्र होनी चाहिए मिनिमम, बट विधानसभा सॉरी विधान परिषद के लिए आपकी 30 साल होनी चाहिए। विधानसभा और विधान परिषद के लिए 30 साल होनी चाहिए, ठीक है। चलो यही है ना? हाँ बिल्कुल। नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आ जाते हैं। लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, मतलब किसी गवर्नमेंट जॉब पे नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, इसका मतलब बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए, और उस पर आपराधिक मामले नहीं होने चाहिए <laughs> जो कि सब पे होते हैं, है ना, सारे पॉलिटिकल लीडर पे होते हैं। चलो, पृथक निर्वाचन मंडल क्या होता है और आरक्षित निर्वाचन मंडल क्या होता है, पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ। भारत के अंदर है ना 84 लोकसभा की सीटें एससी के लिए रिजर्व है, 47 सीटें जो है वो एसटी के लिए रिजर्व है। एक नंबर में क्वेश्चन पक्का आ सकता है। ओके, तो इसे कहते हैं हम आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र, ठीक है। भारत में कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर आज क्या होता है कि मान लो कोई इलाका अगर आरक्षित है, ये जो मैंने बताया ना 84 सीटें फोर सीटें, तो उस 47 सीटें एसटी के लिए, तो वो इलाके ऐसे होते हैं जहाँ पर अलग-अलग जाति के लोग तो रहते हैं, अलग-अलग धर्म के लोग रह सकते हैं, बट जब इलेक्शन में खड़े होने की बात होगी ना तो वो एक ही कम्युनिटी से होगा, या तो एससी से होगा या एसटी से होगा, ठीक है। परंतु ब्रिटिश टाइम में एक प्रथा, पृथक निर्वाचन मंडल चलता था, इसमें ब्रिटिश डिवाइड एंड रूल करती थी। वो कहती थी किसी एरिया में लेट्स एज्यूम अगर हिंदू ज़्यादा है ना और मुस्लिम मान लो 10% है, तो हिंदू ही खड़ा होगा और वोट भी हिंदू डालेगा, 10% मुस्लिम जो है वोट ही नहीं डाल सकते। और वाइसा वर्सा, अगर किसी एरिया में 90% मुस्लिम रहते हैं और 10% हिंदू रह-, हिंदू रहते हैं, तो इलेक्शन में खड़ा भी मुस्लिम होगा और वोट भी मुस्लिम डालेगा। तो ये डिवाइड एंड रूल करते थे। बट अभी जो है भारत में जो सिस्टम चलता है उसको आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं कि जी इलेक्शन में खड़ा तो वही बंदा होगा जिस, जिस कम्युनिटी के लोग ज़्यादा रहते हैं, एस सी एस टी के, बट वोट सारे डालेंगे, ठीक है, ताकि सबके लिए काम हो सके, ताकि वो जो बंदा इलेक्शन में खड़ा हो रहा है वो किसी को, अब देखो खुद सोचो, अगर किसी एरिया के अंदर मान लो मुस्लिम ज़्यादा रहते हैं और 10% कोई दूसरी कम्युनिटी के लोग रहते हैं, तो जो बंदा खड़ा होगा मुस्लिम कम्युनिटी से होगा, वो तो 10% को नकार ही देगा ना, वो सोचेगा यार इनको छोड़ो, मेन फोकस अपना 90% पे करते हैं। तो ऐसा ना हो, इसी के लिए भारत में सिस्टम जो है वो अपनाया गया है, जिसको कहते हैं हम आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र वाले प्रणाली की जो सिस्टम है उसको, ठीक है। चलो, वैसे तो मैं यार वीडियो के अंदर धर्म वगैरह जाति वगैरह का नाम यूज़ करने से बचता हूँ, बट अब मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि टॉपिक ही ऐसा है, ठीक है। चलो, और ये एग्जाम्पल था, दिल पे नहीं लेना। नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20, चुनाव और लोकतंत्र में, चुनाव और लोकतंत्र है ना एक सिक्के के पहलू है, यानी जिस देश के अंदर लोकतंत्र सरकार होती है ना वहाँ चुनाव होते ही होते हैं। बिना चुनाव के जो लोकतंत्र है वो किसी काम का नहीं है, वो एक तरह से इनइफेक्टिव है, यही बता रखा है इसमें, रीड कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार एग्जाम के अंदर आया था इसलिए मैंने डायरेक्टली डाल दिया क्योंकि ये ऐसी वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन बच्चों को कंफ्यूज कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि अनुच्छेद 324 क्या है, अनुच्छेद 324 पता है क्या है? 324 जो है वो हमारा जो चुनाव आयोग है ना उसकी शक्तियाँ वगैरह बताता है, ठीक है, कि उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति के चुनाव हो गया या लोकसभा के चुनाव हो गया, वो सारे के सारे चुनाव करवाने की जो शक्तियाँ हो गई वो हमारे चुनाव आयोग के पास होगी। ओके, चलो ये, अ, ये बता रखा है कि अभी 543 सीटें हैं, है ना, 84 सीटें एससी के लिए और 47 एसटी के लिए बता ही चुका हूँ, और एक किससे घटकर 18 हो गई है, ये भी बता चुका हूँ आपको, ठीक है।
नेक्स्ट वाले अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट वाले चैप्टर पे। टाइम देख लेते हैं एक बार कितना हो गया। आ, चलो अभी छः सात मिनट है, ठीक है, देख लेते हैं हम ये कार्यपालिका क्या है, हो जाएगा, डोंट वरी, कंप्लीट कराने की कोशिश करेंगे। बट उससे पहले मैं बता भी देता हूँ, हाँ यार नोट्स की बात हो रही थी कि नोट्स आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप क्लिक करोगे ना नोट्स पे, तो ये पेज आ जाएगा आपके पास। अभी थर्टी नाइन रुपीज़ के नोट्स हैं, यहाँ पर आप ईमेल आईडी लिखोगे अपनी और यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालोगे ना, तो आप डायरेक्टली इस पर ये दिखा रहा है अंडर रिव्यू, बट ये रिव्यू वगैरह नहीं है। आप इस पर क्लिक करोगे तो मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, तो थर्टी नाइन रुपीज़ है। और अगर ये बिल्कुल आप एग्ज़ाम से एक या दो दिन पहले देख देख रहे हो तो इसका प्राइस जो है वो शायद शायद बढ़ सकता है, सौ भी हो सकता है। तो अगर आप पहले देख रहे हो तो बेटर ये रहेगा कि पहले ही इसे परचेज़ कर लेना। और मैं दोबारा से बता रहा हूँ, मैं आपको एक एक क्वेश्चन मैच करवा दूंगा। आपको यकीन नहीं हो रहा ना, सीधा भरत कुमार कोरवाल वाले चैनल पे जाके कोई भी लाइव खोल लेना, आपको पता चल जाएगा कितने क्वेश्चन डिट्टो आते हैं, कितने क्वेश्चन नहीं आते, समझ रहे हो। तो इसलिए कह रहा हूँ कि अभी कर लेना नोट्स को डाउनलोड, और अगर नोट्स को डाउनलोड करने में कोई दिक्कत आए तो ये नीचे है ना नंबर लिखा हुआ है, इस पर आप व्हाट्सएप करना प्लीज़, या तो मेल कर सकते हो, ज़्यादा बेटर रहेगा, या इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो, क्योंकि इस पर कॉल नहीं उठेगा, कॉल नहीं लगेगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इस पर आप व्हाट्सएप वगैरह कर सकते हो। बाकी दूसरा हमारा एक मेन पॉइंट टेक वाला चैनल है, बेसिकली मैं इस पर यह बताता हूँ कि स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है, और है ना। तो अलग अलग वीडियो है यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, कि आप यूट्यूब पे कैसे पढ़ा सकते हो, वेबसाइट कैसे बना सकते हो। वेबसाइट से याद है हमारी एक वेबसाइट भी है W W W dot main point study dot in, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो कार्यपालिका वाला है हमारा। तो आपको पता है कार्यपालिका जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। कार्यपालिका कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, संसदीय कार्य कार्यपालिका, अर्ध अध्यक्षात्मक और अध्यक्षात्मक। संसदीय कार्य प्रणाली जो है वो हमारे भारत में चलती है, और आपको पता है ये चीज़ भी हमने कहाँ से ली है? ब्रिटिश सरकार से ली है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आमतौर पर सरकार का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, ओके। और यही विधायिका, मतलब जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिले, जैसे इस टाइम कौन है? बीजेपी है। प्रधानमंत्री कौन है? बीजेपी के ही हैं, मोदी जी। और उनकी विधायिका में भी मेजॉरिटी है, है ना। विधायिका में आपको पता है ना, यानी लोकसभा के अंदर आ, आ, हमारे मोदी आ, मतलब बीजेपी के ज़्यादा हैं, तभी उनकी सरकार बनी है। नेक्स्ट है कि इसमें क्या होता है कि जो देश का प्रमुख होता है ना इसमें संसदीय में, वो होता है हमारा राष्ट्रपति, देश का प्रमुख। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ देश का प्रमुख। अगर आपसे पूछा जाए कि सरकार का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री। देश का प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति। और यहाँ पर क्या होता है कि देश के प्रमुख इनमें से कोई हो सकता है, मैंने बता दिया। राजा का सिस्टम तो भारत में है नहीं, तो राष्ट्रपति होते हैं। और विधायिका जो होती है वो जवाबदेह होती है, यानी विधायिका में अगर कोई सवाल पूछे, कोई कोई भी पॉलिटिकल लीडर बीजेपी से सवाल पूछेगा तो उनको जवाब देना ही पड़ेगा, ठीक है जी। नेक्स्ट वाले उस पर आते हैं कि अर्ध अध्यक्षात्मक क्या होता है। ये एक दूसरे देशों में होता है। इसमें क्या होता है कि राष्ट्रपति देश का प्रमुख होता है और प्रधानमंत्री सरकार का प्रमुख होता है, ठीक है। आप देखो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम ही है इसके अंदर, ठीक है। बस इसमें क्या होता है कि प्रधानमंत्री उसका मंत्रिपरिषद विधायिका के प्रति जवाबदेह होता है। अर्ध अध्यक्षात्मक और ये संसदीय प्रणाली ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, बट ये जो है वो इंडिया में यूज़ नहीं होती। इंडिया में आपको पता है, नाम से पता चल रहा है, संसदीय प्रणाली यूज़ होती है। अध्यक्षात्मक क्या होता है, इसमें देश का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। इसका एग्जाम्पल मैं देता हूँ अमेरिका।
ठीक है। और मैं एक अर्ध अध्यक्षात्मक का एक और बता देता हूँ। अर्ध अध्यक्षात्मक बेसिकली संवैधानिक राजतंत्र, यानी जहाँ पर संविधान भी होता है और जहाँ पर राजा वाला सिस्टम भी होता है ना, वहाँ पर अर्ध अध्यक्षात्मक प्रणाली चलती है। और जैसे अमेरिका में अध्यक्षात्मक होता है, यहाँ पर देश का प्रमुख जो होता है वो राष्ट्रपति होता है और वह सरकार का प्रमुख भी होता है, और ये है ना विधायिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता। ये दोनों विधायिका के प्रति जवाबदेह होते हैं, ये विधायिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता। डिट्टो लर्न करना पड़ेगा। एग्जाम में ना अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है कि भारत की संसदीय प्रणाली के बारे में बताओ, तो सब में भारत ऐड कर देना, बात ही खत्म हो जाएगी। ठीक है, यहाँ अर्ध अध्यक्षात्मक के बारे में आ सकते हैं, अध्यक्षात्मक के बारे में आ सकते हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। ठीक है, तो भारत ने संसदीय प्रणाली को क्यों अपनाया? पहली बात तो है कि भारत में ब्रिटिशर का रूल था और ब्रिटिशर जो है वो भी संसदीय प्रणाली का यूज़ करते थे, तो हमें उसका अनुभव था, इसलिए हमने उसको अपनाया। ठीक है, और दूसरा है कि हमारी जो आ, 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 क्या कह सकते हो, ये है ना बेसिकली जवाबदेह, आपको पता है संसदीय प्रणाली ज़्यादा जवाबदेह, अभी हमने ऊपर देखा था ना कि विधायिका के प्रति जवाबदेह होती है, तो इसलिए भी हमने संसदीय प्रणाली को अपनाया ताकि जो सरकार है, विधायिका जो है वो जिम्मेदार रहे। ठीक है, और भारत के बड़े तंत्र में जो है वो एक सही रहता है संसदीय प्रणाली, इसलिए भी हमने उसको अपनाया। बाकी ये छोटे छोटे पॉइंट में भी आप लिख सकते हो। ठीक है, चलो ये सपोर्टिंग मटेरियल की पिक्चर ली है मैंने आप आपके लिए। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति बनने की आ, क्या है, अगर राष्ट्रपति आप कैसे बन सकते हो, तो पैंतीस साल से कम नहीं होने चाहिए, पैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए, उससे ज़्यादा होनी चाहिए। संसद का सदस्य नहीं होना चाहिए, कोई लाभ यानी कोई भी गवर्नमेंट जॉब नहीं होनी चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, दिवाली गवर्नमेंट जॉब प्लस कोई भी बिजनेस वगैरह नहीं होना चाहिए आपका, और गवर्नमेंट जॉब वो नहीं, दिवालिया यानी बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए आप, तो आप राष्ट्रपति बन सकते हो। और राष्ट्रपति को कैसे हटाया जा सकता है, तो राष्ट्रपति को सिर्फ एक ही सिस्टम से हटाया जा सकता है जिसको कहते हैं महाभियोग। क्या कहते हैं? महाभियोग, है ना, महाभियोग से हटाया जाता है। इसमें क्या होता है क्या ना, आपको टू थर्ड मेजोरिटी से लोकसभा और राज्यसभा से एक बिल पास करवाना पड़ता है राष्ट्रपति को हटाने के लिए, और राष्ट्रपति को ना इसके बीच में चौदह दिन का समय दिया जाता है कि वो अगर अपनी कोई बात बताना चाहे तो वो बता सकते हैं। मतलब अगर उन्हें लगे कि नहीं मेरे साथ गलत हो रहा है तो वो अपनी बात उसको बताने का पूरा मौका दिया जाता है। चौदह दिन दिया जाता है कि आप अगर कुछ स्पष्टीकरण देना चाहो, अपनी स्थिति स्पष्ट करना चाहो तो वो कर सकते हो। मान लो किसी राष्ट्रपति पे करप्शन केस हो गया तो उसको टाइम दिया जाता है चौदह दिन का कि हाँ बताओ कि करप्शन केस सही में है, आप अपनी डिफेंस में कुछ बोलना चाहते हो तो वो भी बोल सकते हो। नेक्स्ट आते हैं राष्ट्रपति की शक्तियाँ बताइए। तो सबसे पहले तो राष्ट्रपति जो है वह प्रधानमंत्री और मंत्री मंत्रियों की नियुक्ति करता है। <laughs> आप बोलोगे सर प्रधानमंत्री को तो हम चुनते हैं, वोट देते हैं एमपी को, बट शपथ दिलवाने का काम होता है, ठीक है, राष्ट्रपति का, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है नियुक्ति करता है। नेक्स्ट है कि राज्यपाल वह वह सब बनाता है, ये है ना थोड़ा हिंदी में करा था ना मैंने तो इसलिए हो गया, आप ये भी लिख सकते हो, ये काट देना कि राज्यपाल और जो अध्यक्ष होता है उसकी भी नियुक्ति जैसी महत्वपूर्ण नियुक्ति भी जो है वो राष्ट्रपति करता है। वह कानून और नीतियाँ लागू करता है। आपको पता है कि बिना राष्ट्रपति के सिग्नेचर के कोई कानून नहीं बचता।
उच्च आयोगों, राजदूत वगैरह हो गए ना, उच्च आयोग और राजदूत वगैरह हो गए, इनको भी बेसिकली कौन वो करता है, प्रमाण पत्र मतलब राष्ट्रपति, जैसे कि मैं समझाता हूँ आपको, कोई भी देश का बंदा जब भारत के अंदर, कोई भी देश का ऑफिसर या आईएफएस हो या एम्बेसी का ऑफिसर भारत के अंदर आता है ना, तो काम करने से पहले उसको राष्ट्रपति की परमिशन लेनी पड़ती है, प्रमाण पत्र लेना पड़ता है, तो ये बता रखा है। तो वह भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर होता है, युद्ध और शांति की घोषणा वही करता है और वहीं सूचित होने का वह सूचित होने और परामर्श लेने का अधिकार है उसको। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो राष्ट्रपति है उसको पूरा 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 अधिकार है कि वो प्रधानमंत्री से पूछ सके जी क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। और ये है सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राष्ट्रपति की विशेष शक्तियाँ क्या क्या होती है। पहला कि अगर उसके पास कोई भी कानून सिग्नेचर होने के लिए आता है, कानून बनने के लिए आता है, तो उसे वापस पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है अगर उसे वो सही नहीं लगता। दूसरी बात है कि वो विटो पावर लगा सकता है, वो ये है अपने पास अगर मान लो उसे लगता है कि यार दोबारा लौटाऊंगा तो वापस कर देंगे सेम टू सेम, तो उसको अपने पास रख सकता है, इसी को कहते हैं विटो पावर। मान लो आपके पास, आप राष्ट्रपति हो, आपके पास कोई कानून आता है, ठीक है, और बोला जाता है कि इस पर सिग्नेचर कर दो, है ना, हमें कानून बनाना है, और आपके पास आता है, आप देखते हो यार इसमें गलतियाँ हैं, आपको पता है आप दोगे तो पुनर्विचार करेंगे नहीं, दोबारा सेम पेज कर देंगे, तो इसलिए आप क्या कर सकते हो, अपने पास उसको रख सकते हो सद, सदन के पूरे के पूरे सेशन के लिए, तो उसको कहते हैं विटो शक्तियाँ। जब राष्ट्रपति अपने पास किसी कानून को रख लेता है ना, सिग्नेचर करने से कुछ समय के लिए मना कर देता है, इसको कहते हैं विटो पावर। और लास्ट है कि अगर मान लो कभी कोलिजन गवर्नमेंट बनती है, गठबंधन सरकार बनती है, तो उसमें भी प्रधानमंत्री को चुनने का काम किसका होता है, राष्ट्रपति का होता है। चलो नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री के काम, तो प्रधानमंत्री के काम एक बार रीड कर लेना, मैं वैसे ही बता देता हूँ, अब ईजी है। पोर्टफोलियो का वितरण करता है, यानी यही बताता है, प्रधानमंत्री बताता है कि डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ये मिनिस्टर, वो मिनिस्टर कौन बनेगा। मंत्री परिषद की जो बैठकें होती है उसकी अध्यक्षता करता है, है ना। विभिन्न मंत्रालय और विभागों के बीच में समन्वय स्थापित करता है। राष्ट्रपति के सलाहकार के रूप में काम करता है और कैबिनेट और राष्ट्रपति के बीच में एक कड़ी के रूप में काम करता है, यानी अगर कैबिनेट मिनिस्टर को राष्ट्रपति को कोई बात बतानी हो या राष्ट्रपति को कैबिनेट मिनिस्टर को कोई बात बतानी हो तो वो पहले प्रधानमंत्री द्वारा होके जाती है। नीति निर्देश, जो विदेश नीति होती है उसका वास्तुकार जो होता है असल में वो हमारा प्रधानमंत्री होता है। सदन के नेता के रूप में ये कार्य करता है, पार्टी का महत्वपूर्ण सदस्य होता है और वही देश का नेतृत्व करता है। ठीक है, यही बात लिखी है। और प्रधानमंत्री बनने के लिए आपको पता है क्या, पच्चीस साल एज होनी चाहिए, बहुमत का समर्थन होना चाहिए, और अगर मान लो अगर वो संसद से नहीं जीत पाता ना तो उसे छः महीने का टाइम दिया जाता है आ, किसी भी एरिया से जीतने का। ये समझने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्लास ट्वेल्थ में आएगा ये आपके, बस ये इसको एज इट इज़ चलो मैं समझा ही देता हूँ। मान लो अब देखो, अगर आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हो ना तो आपका एमपी होना ज़रूरी है। मान लो सारे जीत जाते हैं आपके एमपी, मान लो बीजेपी के सारे एमपी जीत जाते हैं, ज़्यादा एमपी बीजेपी के जीतते हैं, बट प्रधानमंत्री यानी जो मोदी जी हैं वो अपने एरिया से हार जाते हैं, तो मोदी जी को छः महीने का टाइम दिया जाएगा कि जी आप है ना अपने इलाके पर या किसी भी इलाके में लोकसभा के इलेक्शन में आप जीत जाओ तो आप प्रधानमंत्री बन जाओगे, अगर नहीं बनते तो आपकी जगह कोई और बीजेपी का मेंबर प्रधानमंत्री बनेगा। ओके, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं कि राजनीतिक कार्यपालिका और स्थायी कार्यपालिका के बीच में अंतर बताइए। राज राजनीतिक कार्यपालिका होती है डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ये मिनिस्टर, वो मिनिस्टर, और जो स्थायी कार्यपालिका होती है इसमें आई I P S, I S वगैरह आते हैं, ठीक है। पहला होता है कि ये इलेक्टेड, ये जो होते हैं ना, ये इलेक्टेड होते हैं। राजनीतिक कार्यपालिका जो होती है, जो डिफेंस मिनिस्टर होम है, ये इलेक्टेड होते हैं और उसके बाद प्रधानमंत्री इनको सेलेक्ट करता है। बट ये इलेक्टेड नहीं होते, इनका चुनाव नहीं होता, ये पढ़ाई लिखाई करके आते हैं। इनके लिए आपको न्यूनतम पढ़ाई करनी पड़ती है, आपको पता है, है ना। आ, आ, आपको ग्रेजुएशन करनी पड़ती है कम से कम स्थायी पालिका I P S का एग्ज़ाम देने के लिए। इसमें कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं होती। ये जो होते हैं, ये ये नेताओं के प्रति जवाबदेह होते हैं, जनता के प्रति जवाबदेह नहीं होती। इनको स्थायी कार्यपालिका को यानी I P S officer को जनता को जवाब नहीं देना पड़ता, बट इनको जनता को जवाब देना पड़ता है। और आपको पता ही है राजनीतिक कार्यपालिका, डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ये सारे के सारे मिनिस्टर ज़्यादा ताकतवर होते हैं। स्थायी पालिका जो होती है तो थोड़ी कम पावरफुल होती है। बाकी एग्जाम्पल लिख रखा है, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, राजनीतिक नेता, और इसमें I P S, I S, I F S, ठीक है। चलो बाकी तो ये सिविल सेवा का बता रखा है कि तीन होती है, एक तो I P S, I S होती है, एक आ, हमारे इंडियन फॉरेन सर्विस वगैरह होती है, और फिर डिप्टी कलेक्टर वगैरह ये सारे के सारे आते हैं, सेल्स टैक्स ऑफिसर ये सारे के सारे आते हैं बाकी, ठीक है। और आ, सिविल सर्विस का क्या होता है, बिना भेदभाव के उनको चुना जाता है, योग्यता के अधिकार पे पेपर वगैरह होता है उनका, और समान अवसर दिए जाते हैं, ओके। चलो नेक्स्ट जो है वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हर एक क्वेश्चन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अभी हमारा विधायिका रह रहा है, फिर हम नेक्स्ट वाले पार्ट पे आएंगे। एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से कर लेना, ठीक है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अलग अलग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ये भरत कुमार खोरवाल वाला लाइव चैनल। अच्छा, अगर मैं लाइव लूँगा ना MCQ की या किसी भी चैप्टर के, तो वो इसी पे लूँगा एग्जाम से पहले, तो इस पर ज्वाइन कर लेना। और ये मेन पॉइंट टेक वाला चैनल है और ये नोट्स का है, ठीक है। इसका तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for support, bye bye.